मैं आपके शहर सोलापूर के लिए नया नई हूँ, बहुत बार मैं यहाँ पर आया हूँ, लेकिन आज आपसे एक विशे संदर्व में समबाद करने आया हूँ मैं महात्मा गांदी के गाउं से महात्मा गांदी का संदेश लेकर आया हूँ महात्मा गांदी का गाओं सेवा ग्राम है वर्धा जिले में मैं वहीं रहता हूँ गांदी जी का आश्रम मेरा निवास इस्थान है वहां से एक संदेश लेकर विशेश संदर में आया हूँ वो संदेश ये है कि जब आजादी मिलने का समय तय हो गया और अंग्रेजों ने ये घोशना कर दी कि वो भारत छोड़कर चले जाएंगे तो उसी समय एक अंग्रेज अधिकारी जो भारत का सबसे प्रमुक व्यक्ति था जिसका नाम था मौंट बेटन उसने गांदी जी को एक मुलाकात लिया बेट किया ये घटना है सन 1946 के और महीना था दिसंबर का गांदी जी को मौंट बेटन ने एक प्रश्न पूछा बहुत गंभीर प्रश्न था उसने कहा कि बापू अभी भारत आजाद हो जाएगा अंग्रेज भारत छोड़कर चले जाएंगे तो आपके मन में सबसे पहला कौन सा काम है जो आप करेंगे भारत पे अंग्रेजों के जाने के बाद अंग्रेजों की सरकार चली जाने के बाद आप कौन सा ऐसा काम है जो सबसे पहले करना पसंद करेंगे मालो के हम सब चले गए अंग्रेज अब आप बताए कि क्या करेंगे राजकारण ठीक करेंगे अर्थ व्यवस्था ठीक करेंगे भारत के नेताओं को जो नेतिक रूप से कमजोर हैं उनको दुरुस्त करेंगे सिख्षा व्यवस्था ठीक करेंगे शेती विवस्था में काम करेंगे क्या करेंगे सबसे पहले गांदी जी ने बहुत सुन्दर उत्तर दिया उन्होंने कहा कि तुमारी सरकार जाने के बाद मैं कलम की पहली नौक से बारत के सब कतल खाने बंद कराऊंगा सबसे पहले माउंग वेटन को बहुत आश्यर हुआ उसको आश्यर ये हुआ कि ये क्या उत्तर दिया है इन्होंने उसको अपेक्षा नहीं थी कि ऐसा उत्तर गांदी जी से मिलेगा उसने फिर प्रश्न किया बापू कतल खानों की जो समस्या है भारत में इससे भी जादा बड़ी कई समस्या है गरीबी की है बेरोजगारी की है भुखमरी की है भारत देश में उस जमाने में आप जानते हैं हिंदू मुसल्मानों के दंगे हो रहे थे वो एक बड़ी समस्या है सामपरदा इक्ता की समस्या है तो आप इतनी बड़ी-बड़ी समस्याओं को छोड़कर और संभावना उस समय ये हो गई थी क्योंकि पाकिस्तान बनेगा ये लगबग तै हो गया था लेकिन गांदी जी ने उसे सुईकार नहीं किया था और गांदी जी ने घोशना कर रखी थी कि अगर पाकिस्तान बनेगा तो मेरी लाश पर बनेगा माने मैं पहले मरूंगा बाद में पाकिस्तान बनेगा तो मांट बेटन ने फिर प्रश्न दोहराया आपना कि इतनी बड़ी-बड़ी समस्याओं भारत में हैं उनको छोड़कर आप ये कतल खाने बन्द कराइंगे ये तो बहुत छोटी सी समस्याओं गांदी जी ने उससे भी बड़ा उत्तर दिया उनको देखो मांट बेटन मेरे लिए भारत में कतल खानों का चलना सबसे बड़ी समस्याओं और अगर अंग्रेज ये कहें अंग्रेजों के लिए वो चुनाओ करें तो माने अंग्रेज अगर मुझको ये कहें कि या तो भारत की आजादी ले लो या कतल खाने बंद करा दो तो मेरा चुनाओ होगा कि कतल खाने पहले बंद होने चाहिए आजादी बाद में आ जाएगी फिर मांट बेटन ने आखरी बार एक और बात पूछ लिया कि आपको ऐसा लगता है कि अब आपू ये कतल खानों के बंद हो जाने से भारत की सबसमस्याओं का समाधान हो जाएगा तो गांदी जी ने कहा देखो सब समस्याओं का समाधान नहीं हो जाएगा ये मैं जानता हूँ लेकिन कतल खानों के बंद होने से सारी समस्याओं के समाधान का रास्ता खुल जाएगा और जब तक ये कतल खाने चलेंगे भारत की किसी भी समस्या का समाधान नहीं होने वाला ये बात गांदी जी और मांट बेटन के बीच की है बाद में मांट बेटन ने कहा ये मैं वरत पत्र में दे दू छापने के लिए गांदी जी ने का दे दो और भारत से अच्छा है लंदन में दे दो तो लंदन के कई अख़वारों में गांदी जी की ये मुलाकात छपी बाद में गांदी जी को इंटर्विव लेने के लिए और भी बहुत सारे लोग आए लंदन से और कई कई तरह के सवाल उन्होंने गांदी जी को पूछे सबका उन्होंने एक ही जवाब दिया कि अगर मुझे आज़ादी और पशुओं की रक्षा में से कुछ चुनना पड़े तो मैं पशुओं की रक्षा को पहले चुनूँगा आज़ादी तो बाद में आती रहेगी क्योंकि आज़ादी तो हमें उसी दिन मिल जाएगी जिस दिन हमने हमारे पशुओं को बचाने का काम शुरू कर देना इस तरह की बात कहने वाले महात्मा गांदी अब इस देश में जीवित नहीं है लेकिन हम हिंदुस्तानी मानते हैं कि उनकी आत्मा को हम कोई सची शर्दान जली दें तो उनके इस बात को याद करें कि गांदी जी के जाने के बाद क्या हुआ इस देश में जो महात्मा गांदी कहते थे कि कलम की एक नौक से मैं सारे कतल खाने बंद करा दूँगा वो महात्मा गांदी के विचार का क्या हुआ इस देश में गांदी जी 30 जनवरी 1948 को चले गए उनकी हत्या हो गई उसके बाद क्या हो गया इस देश में उसके बाद इस देश में हो ये गया कि गांदी जी के मरने के साथ ही उनका विचार भी मार डाला गया मर नहीं गया मार डाला गया गांदी जी को सिर्फ फोटो में जिन्दा रखा है विचार के इस तर पर उनको वो संपून दफन कर दिया गया है उनका एक भी विचार भारत देश की सरकारों ने पिछले 69 वर्षों में माना नहीं दो को छोड़ कर एक सरकार थी श्री लाल बहादुर शास्त्री के और दूसरी थी श्री मुरार जी देसाई के श्री लाल बहादुर शास्त्री की सरकार ने जरूर गांदी जी के विचार पर आधारित नीतियां बनाई थी और कारिक्रम भी किये थे और दूसरे एक प्रधान मंत्री श्री मुरार जी देसाई जिन्होंने गांदी जी से ही दीक्षा ली थी वो गांदी जी के ही शुष्ष थे और बाद में संयोग से इस देश के 1977 में प्रधानमंत्री बने थे वो ऐसे ही बात करते थे जैसे गांदी जी करते थे आपको मालूम है मुरार जी देशाई ने गांदी जी से दीक्षा लेने के बाद एक कसम खाई थी कि मैं कभी भारत में किसी ऐसे constitutional पोस्ट पर आया तो आपकी एक्षा के अनुरूप सबसे पहले शराब बंदी करूँगा और आप जानते हैं श्री मुरार जी देशाई ने गुजरात में संपूर शराब बंदी लागू कराई थी उनका दूसरा कदम था कि भारत में शराब बंदी होनी चाहिए लेकिन वो हो पाता तब तक उनकी सरकार गिरा दी गई लेकिन उन्होंने एक कदम उठाया गुजरात में शराब बंदी कराई वो आज तक लागू है और उस शराब बंदी के प्रश्ण पर बहुत सारे राजियों में समय समय पर आंदोलन हुए हैं और उन्होंने समय समय पर कई बार सफल्ताएं पाईें आंद्र प्रदेश में हुआ, हर्याणा में हुआ, महराश्ते में, विधर्ब में बहुत हुआ अनेक अनेक बार अनेक अनेक जगे हुआ दूसरा गांदी जी के विचारों पर आधारित श्री मुरार जी देशाई ने एक काम ओर किया गांदी जी कहते थे भारत को स्वदेशी स्वावलंबन की रास्ते पर आगे बढ़ना चाहिए मुराधजी देशाई पहले प्रधानमंतरी थे जिननोंने विदेशी कमपणियों पर सबसे पहले पाबंदी लगई उन्होंने का हमें विदेशी कमपणिया नहीं चाहिए आपको याद होगा कोका कोला पर पाबंदी लगाने वाले वो भारत के पहले और आखरी प्रधान मंत्री थे 1977 में कोका कोला को नोटिस देकर हिंदुस्तान से भगाने वाले वो पहले और आखरी प्रधान मंत्री थे क्योंकि उनके बाद किसी प्रधान मंत्री में हिम्मत नहीं हुई जो कोका कोला को इस देश से भगा सके बाकी प्रधान मंतरियों ने दरवाजा खोलकर उसको बुलाया जरूर लेकिन मुरार जी दे साई न भगाया ऐसे ही एक प्रधान मंतरी श्री लाल बहादुर शास्त्री जो प्रधान मंतरी बनते ही गांदी जी की एक नीती का अनुसरण करके इस देश में बहुत बड़ा उन्होंने क्रांतिकारी कदम उठा लिया जब शास्त्री जी प्रधानवंत्री बने थे तो भारत देश में अमरीका से गेहु आयात होता था लाल रंग का बहुत ही घटिया क्वालिटी का गेहु भारत वासी खाते थे अमरीका के साथ भारत सरकार ने एक समझोता किया था PL 480, यह अमेरिका का एक कानून है PL का माने Public Law, Public Law 480, वो एक Agreement था उसके तहट अमेरिका से गेहूं भारत में आता था शास्त्री जी ने प्रधानमंत्री बनते ही वो गेहूं लेना बन किया था और उनका कहना था कि अमरीका से घटिया क्वालिटी का गेहूं खरीद कर खाना उससे अच्छा है भूखे मर जाना और जिस समय उन्होंने अमरीकी गेहूं खरीदना बन किया था उस समय भारत बहुत गंबीर परिस्तिती में फसा हुआ था पाकिस्तान से हमारा युद्द चल रहा था और युद्द के समय में आप जानते हैं अर्थ व्यवस्था बहुत नाजुक दोर में होती है कोई भी बड़ा फैसला करने की हिम्मत सामन रूप से प्रधान मंतरियों में नहीं होती है लेकिन शास्त्री जी ने हिम्मत किया और युद्द के दोरान अमरीका को कह दिया कि हमें आपका गेहू नहीं लेना है तो अमरीका ने थोड़ी धमकी दिया था कि अगर आप हमारा गेहू नहीं खाएंगे तो आप भूखे मर जाएंगे तो शास्त्री जी ने चाओ, ठीक है, हमें भूखे मरना आता है बनिस्बत की अपमान के साथ, अमरीका का गेहूं खाना और उस समय जब गेहूं लेना बन किया, तो भारत में गेहूं की कमी हो गई तो शास्त्री जी ने लाखों करोडों भारतवासियों को अपील किया कि सबताह में एक दिन वरत रखना शुरू कर दो और करोडों भारतवासियों ने उनकी इस अपील का स्वागत किया और कोटी-कोटी भारतवासियों ने वरत रखना शुरू कर दिया अभी भी इस देश में लाखों भारतवासी हैं जो सोमवार को खाना नहीं खाते क्योंकि शास्त्री जी ने सोमवार को ये कसम दिलाई थे ये दो प्रधान मंत्री बहुत अच्छे हुए इस देश में लेकिन दुर्भाग के दोनों का ये था कि किसी की भी सरकार पांच साल के लिए नहीं चले शास्त्री जी की सरकार पांच साल नहीं चल पाई मुरार जी देशाई की सरकार पांच साल नहीं चल पाई जो ये दोनों पांच साल चल गए होते तो आज ये कतल खानों का प्रशन हमारे सामने नहीं होता वुरार जी देशाई ने तय किया हुआ था कि वो तीन प्रशनों को हल करेंगे शराब बंदी का, कतल खानों का और भारत देश में गरीबी बेरोजगारी का लेकिन आप जानते हैं 22-23 महीने के बाद ही उनकी सरकार गिर गई शास्त्री जी की सरकार तो 18 महीने के बाद चली गई क्योंकि उनकी हत्या हो गई वो गए थे ताशकंद एक समझोता करने पाकिस्तान से दोस्ती का लेकिन वो जीवित वापस नहीं लोटे तो ये दो प्रधान मंत्रियों ने पूरी इमानदारी के साथ इस देश में गांदी जी के विचार को जीवित करने का और उसको क्रियानवित करने का प्रयास किया बाकि किसी ने नहीं किया अपने को महात्मा गांदी का सबसे अच्छा शिश्ष बताने वाले पंडित जवारलाल नहरू ने तो गांदी जी के सपनों का एक प्रतिशत हिस्सा भी इस देश में पूरा नहीं किया गांदी जी और पंडित जवारलाल नहरू के विचारों में बहुत मतवेद था लेकिन गांदी जी के ये महानता थी कि उन्होंने उस मत्वेद को कभी जनता के सामने नहीं लाया अगर जो लादिया होता तो पंडित नहरू प्रधान मंतरी कभी बन नहीं पाते इस तेश 1937 का लिखा हुआ महात्मा गांदी का एक पत्र है पंडि जवारलाल नहरू के नाम उन्होंने कहा कि मेरे और तुमारे विचार इतने विपरित हैं चिए जनता के सामने इन को खोल दूँ ताकि लोगों को पता चले कि नहरू कया है और मैं क्या हूं तो नहरू जी तुरंट गांदी जी के पास पहुँचे और कहने लगे बापू ये समय नहीं है उन विचारों को खोलने का अभी तो पहले आजादी लेनी है आजा उसके बाद ये सोचेंगे लेकिन आजादी आई उसके बाद वो विचार लोगों के सामने नहीं आए नहरू जी और गांदी जी में बहुत बड़े मतवेद थे उसमें एक मतवेद ये कतल खानों के प्रशन पर भी था दूसरा मतवेद अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए नियम काईदे कानूनों पर था तीसरा मतवेद अंग्रेजों की प्रसाशनिक व्यवस्था पर था चौथ चालाकी करते थे होशियारी में और चालाकी में थोड़ा अंतर होता है होशियार होना बहुत अच्छा माना जाता है चालाक होना अच्छा नहीं माना जाता चालाकी क्या करते थे जब ही देखा कि बापू नाराज हो रहे हैं अपने को विड्रो कर लेना क्योंकि उनको मालूम है कि बिना इनके आशिरवाद के मेरा कोई इस देश में न भविश है न वर्तमान है बूत कल तो ऐसा था नहीं कि जो देश के लायक वो कुछ हो पाते वर्तमान और भविश गांधी जी ने उनको बना दिया क्योंकि उनके उपर हात रख दिया बहुत सारे भारतवासी मानते हैं कि पंडित नहरू को गांधी जी ने आगे बढ़ाया ये बात आंशिक रूप से सच है लेकिन उससे बड़ा सच ये है कि पंडित जी की विचारधारा और गांधी जी की विचारधारा में जमीन आस्मान का फरक था आपके सामने अभी संदीब भाई ने जब ये बात कही पंडित नहरू ने एक लाहोर में भाशन दिया था एक कतल खाना खोला था अंग्रेजों की सरकार ने भारत में धाई सो साल के साशन में साड़े तीन सो कतल खाने खोले थे सबसे पहला कतल खाना उन्होंने कलकता में खोला था रॉबर्ट कलाइब नाम का एक अंग्रेज था शत्रह सो सत्तावन में जब उसने कलकता को जीत लिया तथाकतित रूप से जीत लिया युद्द के मैदान में नहीं चाला की के साथ वो कहानी आप सब जानते हैं सिराज स्थापना करनी अंग्रेजी राज्य के अब मुश्किल ये थी कि सिराज दौला के पास 18,000 सैनिक थे रॉबर्ट कलाइब के पास मुश्किल से 300 सैनिक थे 300 सैनिक 18,000 का मुकाबला नहीं कर सकते ये रॉबर्ट कलाइब जानता था तो उसने क्या किया सिराज दौला की सेना म अपने कुछ एजेंट भेज दिये और उनसे कहा कि तुम पता करो कौन इसमे गद्दार है जो भारत से गुद्रोह कर सकता है सिराजव दौला के एजेंटों ने पूरी आरमी में घुम के पता कर लिया कि सिराजव दौला का सेना पती ही है जो गद्दारी करने को तैयार है अब किसी राजा का सेना पती जब राजा से और राज्य से गद्दारी करने τοियार हो तो खतरनाग होता है वीर जाफर नाम का एक सेना पती हुआ करता था सिराजव दौला का उसने ईस इंडिया कंपनी और रॉबर्ट कलाइब से एक समझोता कर लिया समझोता ये कि हम युद्ध लड़ेंगे लेकिन नकली असली युद्ध नहीं लड़ेंगे सिराज़ दौला को लगेगा कि ये असली युद्ध हो रहा है लेकिन हम नकली युद्ध लड़ेंगे और युद्ध शुरू होने के दस मिनट के बाद मैं माने मीर जाफर अपने सैनिकों के साथ रॉबर्ट कलाइब के सामने आत्म समर्पन कर दूँगा रॉबर्ट कलाइब उद्ध में जीतने की घोशना कर देगा बाद में हम दोनों मिलकर सिराजुद दौला को मारडा लेंगे और समझोते के मताबिक वीर जाफर को बंगाल का राजा बना दिया जाएगा तो प्लासी के मैदान में जो हम इतिहास में पढ़ते आए हैं बड़ा भरी युद्ध हुआ, कोई युद्ध नहीं हुआ, वहां नकली युद्ध हुआ बारत की ओर से लड़ने वाले सिराजद दौला की सेना का सेना पती अंग्रेजों से जाकर मिल गया 20 मिनट में अंग्रेजों ने खोशना कर दी कि हम युद्ध जीत गए मीर कासिम को राजा बना दिया, बाद मैं मीर कासिम की हत्या कर दी और रॉबर्ट कलाइब बंगाल का राजा बन गया, बंगाल का राजा बनने के बाद रॉबर्ट कलाइब ने सबसे पहला कतल खाना शुरू किया, और उस कतल खाने में रोज की लगबग 30 से 35 हजार गाय काटी जाती थी अब वो कतल खाने का साइज कितना बड़ा रहा होगा आप इसकी कल्पना कर सकते हैं क्योंकि उस जमाने में मशीन से नहीं काटी जाती थी गाय उस जमाने में हाथ से काटी जाती थी तो आप कलपना करिए एक कसाई एक दिन में दस घंटे काम करे तो तीन चार से ज्वादा गाए नहीं काट सकता इसका माने 32 अजार गाएं को काटने के लिए कितने कसाई रहे होंगे अंग्रेजों ने उन सब को नौकरी पर रखा था और अंग्रेजों को गाय का मास खाना है इसलिए वो कतल खाना शुरू किया गया था और उस कतल खाने में गाय का मास उत्पन होके अंग्रेजों के सैनिकों को उपलब्द कराया जाता था बंगाल में कलकत्ता में उस समय अंग्रेजों के लगबग पचास हजार सैनिकों की सेना के प्रमुख अधिकारी रहते थे पूरे भारत में अंग्रेजों की कुल आर्मी पचास हजार थी उनके प्रमुख अधिकारी सब कलकत्ता में रहते थे बाद में क्या हुआ, धीरे धीरे अंग्रेजों की सेना के हर इस्थान के सेनिकों को गाए के मास की मांग होने लगी, तो अंग्रेजों ने जहां जहां भी सेना थी, वही वही कतल खाने खुलवा दिये, अगर आप भारत के कतल खानों का इतिहास ध्यान से समझें, तो जहां जहां भी केंटोनमेंट हैं मिलेटरी केंट हैं वहां सब जगे कतल खाने हैं उधारन के लिए पूरवी भारत में सबसे बड़ा मिलेटरी केंट है कलकत्ता में सबसे बड़ा कतल खाना कलकत्ता में उसके बाद पूरवी भारत में ही एक दूसरा बड़ा केंट है बैरकपुर में, दूसरा बहुत बड़ा कतल खाना बैरकपुर में, तीसरा है पत्ना में, तो कतल खाना पत्ना में, ऐसे ही अगर उत्तर भारत में जाएं तो बहुत बड़ा मिलिटरी केंट है मेरट में, और बहुत बड़ा कतल खाना है मेरट में, ऐसे ही अ किया और हर उस जगे एक कतल खाना होना कंपल सरी कर दिया एक तो ये किया एक और बहुत दुर्भाग पूर्ण दूसरा काम किया इन अंग्रेजों ने इस देश में जहां भी अंग्रेजों की आर्मी रहेगी वहाँ एक कतल खाना रहेगा और कम से कम एक वैश्या घर होगा य अगर आप ध्यान देंगे तो जहां भी मिलिटरी केंट हैं सब जगे रेड लाइट एरिया हैं मुंबई में अंग्रेजों की आर्मी रहती थी बहुत बड़ा रेड लाइट एरिया मुंबई में कलकत्ता में अंग्रेजों की आर्मी बहुत बड़ा रेड लाइट एरिया म और अंग्रेजों का तर्क क्या था वो ये कहते हैं कि हमारे सैनिक महिनों महिनों अपने घरों से दूर लंदन से आकर यहां रहते हैं उनको अपनी शारिरिक भूक मिटाने के लिए इसकी जरूरत है इसलिए वैश्या वरती को और्गनाइज लेवल पर ट्रेड के रूप में establish कर दिया मैंने हिंदुस्तान के इस वैश्या वरती के इतिहास पर थोड़ा काम शुरू किया है पिछले कुछ वर्षों से कि आखिरकार यह और्गनाइज लेवल पर प्रोस्टिटूशन कब से आया इस देश में क्योंकि हम इतिहास में पढ़ते हैं तो गणिकाएं हुआ करती थी कोई वैश्या नहीं होती थी इस देश के गणिका में और वैश्या में जमीन आस्मान का अंतर होता है गणिका कौन होती है जो ईश्वर के लिए नत्य करती है और ईश्वर के ध्यान में ही मगन रहती है किसी आदमी के लिए नत्य नहीं करती है परिवार के लिए न इंदुस्तान में लाकर इस्थापित करने का काम अंग्रेजों ने किया एक तो कतल खाने खुलवा गए दूसरे वहिशे अगर खुलवा गए गांधी जी को इन दोनों से ही नफरत थी और गांधी जी बार बार अपने व्याख्यानों में बार बार कहते थे कि एक दिन के में शराब बंदी करा दूँ चौथे काम ऐसे लिस्ट बना रखी थी उन्होंने लेकिन उस लिस्ट में शुरू में ये तीन काम थे कतल खाने बंद करना सबसे पहला दूसरा वहिशे अगर बंद करना तीसरा ये जो जगे जगे अंग्रेजों ने शुरू किया था तमाशा शराब का और जगे जगे पबिकली शराब पीना और लोगों के सामने उसका डिमोंस्ट्रेशन करना ये बंद करा लेकिन दुरुभा कि इस देश का ये रहा कि गांदी जी की एक भी इक्षा पूरी नहीं हुई अंग्रेज गए उन्होंने जो कतल खाने खोले थे वो अंग ग्रेजों से ज़्यादा बेहूदगी तरीके से भारत की सरकार ने शराब को बढ़ाबा दिया गांदी जी की एक भी इक्षा पूरी नहीं हुई है पता नहीं उनकी आत्मा को शान्ती मिली होगी या नहीं मिली हो बहुत लोग कहते हैं कि मरने वाले की आत्मा को शान्ती त सरकारी अधिकारी प्रधान मंत्री से लेकर राश्रुपती राश्रुपती से लेकर राज्यपाल मुख्य मंत्री तमाम मंत्री गांदी जी की समाधी पर जाते हैं कुछ फूल चढ़ाते हैं तीवी चैनलों पर हम उनकी अच्छी अच्छी बातें सुनते हैं बापु जी को य सत्याग्रह का 75 वर्षगाठ मनाये गया गांदी सत्याग्रह, डांडी सत्याग्रह, डांडी सत्याग्रह का 75 वर्षगाठ, 1930 में महात्मा गांदी ने डांडी सत्याग्रह किया था, अंग्रेजों की सरकार के नमक के टेक्स कानून को वापस कराने के लिए, उस सत्याग्रह में गांदी जी सावर मती आश्रम से निकले थे अपने 78 कारिकरताओं के साथ और जब समुद्र के किनारे पहुँचे डांडी पर तो एक कोटी से जादा लोग उनके पीछे थे और उन्होंने नमक कानून तोड़ा था अंग्रेजों की सरकार ने भारत के नमक पर टैक्स लगा दिया था अंग्रेजी नमक को टैक्स फ्री कर दिया था इस काले कानून के खिलाफ गांदी जी निकले थे और संकल प्ले कर निकले थे कि जब तक अंग्रेज भारत से नहीं चले जाते में सावरमती आश्रम में वापस नहीं आऊंगा उनकी पत्मी के द्वारा पूछने पर श्रीमती कस्तूरबा जी ने पूछा कि आप ये क्या कह रहे हैं अंग्रेज अभी जाने वाले हैं क्या तो गांधी जी ने और खराब शब्दों में कहा कि मैं कुटे की मौत मरना पसंद करूँगा पक्षियों की मौत मरना पसंद करूँगा लेकिन सावरमती आश्रम में वापस नहीं आऊंगा जब तक अंग्रेज भारत से नहीं जाते और वो निकल पड़े डांडी सत्यागरे सफल हुआ अंग्रेजों ने नमक का टेक्स वापस लिया लेकिन देश नहीं छोड़ा तो गांडी जी सावरमती नहीं गए और पैदल भटकते भटकते वरधा आ गए वरधा में एक कुटिया बना लिया और वही पर एक आश्रम इस्थापित कर दिया सौ भागे से आज मैं उसी आश्रम में रहता हूँ गांडी जी के सपनों में ये जो सबसे पहला काम था पशुओं का कतल रुकना कारण क्या उसका गांडी जी को एक बार पूछा गया था कि आप पशुओं को क्यों बचाना चाहते हैं बहुत सुन्दर उत्तर दिया कि ताकि मैं जिन्दा रह सकूँ उत्तर बहुत सुन्दर है उनको जब पूछा गया कि आप पशुओं को क्यों बचाना चाहते हैं तो उनका मैं जिन्दा रह सकूँ इसके लिए पशुओं को बचाना चाहता हूँ और उसको और आगे उन्होंने बोला उन्होंने कहा कि मैं पशुओं को बचा कर उनके उपर कोई अहसान नहीं कर रहा हूँ मैं मेरे उपर अहसान कर रहा हूँ कि ये पशु जिंदा रहेंगे तो मैं जिंदा रहूँगा एक बार ऐसी तरह से उनको और प्रशन पूछा गया कि आप पशुओं की जीवदया की प्रेम की करुणा की इतनी सब बातें क्यों करते हैं तो उन्होंने का मैं सनातनी हिंदू हूँ इसलिए किसी ने पूछा आप तो सामप्रदाइक्ता कर रहे हैं उन्होंने का अगर किसी को कहना है तो कहे मैं सनातनी हिंदू हूँ और तीन बार बोला इस बात को कि मैं सनातनी हिंदू हूँ जिसको जो समझना है समझे तो पूछने वाला जानता नहीं था ये सनातनी हिंदू क्या होता है तो गांदी जी को पूछ लिया ये सनातनी हिंदू की परिभाशा क्या है तो उनका सनातनी हिंदू का मतलब होता है जो पुनर जनम में विश्वास करता है मैं पुनर जनम में मानता हूँ और इसलिए मैं चाहता हूँ कि पश्वों की रक्षा होनी चाहिए बात वहीं पर खतम हो गई मैंने इस गांदी जी के statement पर बहुत सोचा कि उन्होंने कहा क्या और इसका मतलब क्या है कई बार क्या होता है ना बड़े लोग, महान लोग between the lines बहुत कुछ कह जाते इसमें गांदी जी ने बहुत कुछ कह दिया है पहले तो मेरे समझ में नहीं आता था ये बात अब समझ में आये गांदी जी ने कहा कि मैं सनातनी हिंदू हूँ सनातनी हिंदू कौन होता है जो पुनर जनम में मानता है इसका माने पूरा भारत वर्ष सनातनी हिंदू है क्योंकि सारे भारतवासी पुनर जनम में मानते है भारत में एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो पुनर जनम नहीं मानता हो मैं हिंदुस्तान में पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिन इतना यात्रा कर चुका हूँ कि लगब तीन बार भारत की परिक्रमा के बराबर और मैंने अलग अलग जातियों के अलग अलग धर्मों के लोगों से एक ही प्रश्च कई बार पूछा है गांदी जी को समझने के लिए पुनर जनम में मानते हो हाँ हाँ मानते हो है लेकिन हमारी बाइबिल नहीं कहते है हम तो मानते है बाइबिल में नहीं है एक बार में है एक बहुत बड़े मुलाणा अब्दुलवहीद खान से बात कर रहा था लख्नों में मैंने का आप पुनरजनम में मानते हैं हाँ मानता थो हूँ लेकिन कुरान शरीफ में कहीं नहीं तो मैंने का अब इसमें संकट है अगर आप कुरान शरीफ को मानते है कुरान शरीफ पुनर जनम को नहीं मानती है तो आप पुनर जनम में कैसे मानते है तो उसने का देखो यार भारतियता जाती नहीं है अब इतनी बड़ी बात भारतियता जाती नहीं है भले हम मजहब बदल लें संपुरदाय बदल लें भारतियता नहीं जाती फिर एक बार मैंने उनसे पूछा कि आपके संपुरदाय में मजहब में ऐसे कितने लोग हैं जो पुनरजनम मानते हैं उनोंने का शायद 90 प्रतिशत होंगे मैंने का आप गारंटी से कहते हैं उसने का शायद 95 परसंट होंगे फिर तीसरी बार कहा तो 99 परसंट भी हो सकते मैंने पूछा कैसे तो रनका हम कोई अरब देश से आई हुए थोड़ी है हम तो यहीं के हैं हजारों साल हमारे पुर्खे तुमारे ही जैसे थे किसी एक समय विशेश में किसी गलत काम के कारण या गलत प्रभाव के कारण हमने मजहब बदल लिया तो भारतियता थोड़ी चली गई है फिर मैंने कहा मुझे ऐसे कुछ लोगों से बुला दो जो भारतिय मुसल्मान है आजके लेक शब्द चल गया है ना American Indian है ना तो मैंने का चलो भारतिय मुसल्मान है उनसे मिलवा दो उन्होंने मुझे इतने सारे लोगों से मिलवाया है उनके घरों में मैं गया हूँ उनकी शादी व्याह की पद्धितियों को मैंने देखा है नामकरण की पद्धितियों को देखा है उनके त्योहारों की रीत रिवाजों को देखा है कहीं से नहीं लगता है कि वो अभारती हो गए ज़्यादा से ज़्यादा दिखाई देता है कि उनका नाम बदल गया है और पूजा करने की पद्धिती बदल गई है तो क्या पूजा करने की पद्धिती तो हम सनातनी हिंदूओं में भी इशिष्ट है कोई मंदिर को मानता है कोई नहीं मानता है कोई दुरगा को मानता है कोई हनुवान जी को मानता है कोई किसी को मानता ही नहीं है कहता है कि देवी देवता होते नहीं है मूर्ती कुछ हो तो पूजा की पद्दिती तो हम में भी बदली हुई है उन में भी बदली हुई है तो क्या भारतियता तो नहीं गई है मैंने एक उन से प्रशन पूछा खान साब से कि अच्छा ये बताईए कतल खानों पर आपका क्या विचार है उन्होंने का वो ही जो महात्मा गांदी का कतल खाने बंदोने चाहिए मैंने पूछा क्यों बंदोने चाहिए तो उन्होंने कहा कि इसलिए कि हम जिन्दा रह सकें मैंने कहा आप गांदी जी को अनकुरन कर रहे हैं या इमानदारी से कह रहे हैं उन्होंने कहा मुझे भी समझ में आता है कि पशू जिन्दा है तो हम जिन्दा है हमारी वकाद तो इन पशू हों से है अगर ये चले गए तो हम तो नहीं रहने वाले है फिर उनसे मैंने एक विशिष्ट बात पूछी जिसको पूछने की हिम्मत कम लोगों में होती है मैंने उनसे कहा आपने कभी गाय का मास खाया उसने कहा यार एक बार खाया था तो मेरी माने बहुत पिटाई किया था मेरा मैंने पूछा क्यसे क्यूं उन्होंने कहा हमारे घर में सक्त पाबंदी है आज भी हम गाय का मास नहीं खाते है मैं पूछा अगर गल्ती से आ गया तो बहुत सारा मास आता है उसमें गाय का आ गया तो तो उन्होंने का पता चल जाए तो बरतन को उठा के घर के बाहर थेक देते हैं, उस बरतन को भी काम में नहीं लेते हैं, तो मैंने का फिर ये गाय की हत्या क्यों हो रही है, उन्होंने का ये तो अंग्रेजों की साजिश है जो आज तक गाय की हत्या हो रही है, उस दिन मेरी सारे मुसल्म भाई हैं जो गाए का कतल कर रहे हैं लेकिन इस घटना के बाद मेरी आँखें खुली और मैंने खोजना शुरू किया तो पता चला भारत में सबसे ज़्यादा गाए का कतल भारत की सरकार कर रही है मुसल्मान नहीं कर रहे हैं और इस देश में ऐसे कई मुसलिम समाज हैं जिनको मैं जानता हूँ जो गाए को वैसे ही पालते हैं जैसे आप पालते हैं आप कभी आईए गुजरात में कच्छ नाम का एक जिला है कच्छ जिले में एक नहीं सेकडों मुसल्मान नहीं हजारों है जो गाए पालन करते हैं गाए का दूद बेचते हैं दूद में से दही बनाते हैं दही से मक्खन निकालते हैं मक्खन से घी बनाते हैं और बेचते हैं आप राजिस्थान में आएए बीकानेर जैसलमेर बाडमेर ये तीनों जिलों में एक नहीं हजारों मुसल्मान हैं जो गाए पालते हैं गाए का दूद बेचते हैं दूद मेंसे मक्षन बनाते हैं फिर गी बनाते हैं और धंदा करते हैं राजस्तान का एक लाका है अलवर, मेवाथ शेतर कहते हैं पूरा मेवाथ शेतर जो है ना मस्लिम समाज के भाईयों से डॉमिनेटिड है वहाँ एक नहीं सेकुरो मुस्लिम भाई हैं जो गाये पालते हैं गाये का दूद पीते हैं गाये के दूद से दही बनाके वैसा ही घी और बिजनिस करते मुसल्मान गाये नहीं काटते ये बहुत बड़ा भ्रहम है जो हम हिंदुस्तानियों के बीच में फैलाया अंग्रेजों ने और ये भ्रहम फैलाया था अंग्रेजों की रानी ने जिसको हम दुर्भागे से विक्टोरिया कहते रहे हैं उसने एक चिट्थी लिखा था अठारे सो चौरानवे में अंग्रेजों का एक अधिकारी हिंदुस्तान में था उसका नाम था लेंस डाउन गवर्नर था इस देश में उसको एक चिट्थी लिखा विक्टोरिया ने चिट्थी लिखा कि देखो हम भारत में जितने कतल खाने चलाते हैं उनमें सबसे ज़्यादा गाय कटती है ये भारत के हिंदुओं को पसंद नहीं है क्योंकि ये उनकी अधिस्तात्री है माने हम उसको पूजनिय मानते हैं मातर समान मानते हैं हिंदुओं को पसंद नहीं है और वास्तम में मुसल्मान भी नहीं पसंद करते गाय को मारना और उसको खाना गाय तो हमारे लिए काटी जाती है माने अंग्रेजों के लिए काटी जाती है अब भारत में हिंदू और मुसल्मान कभी एक हो गए और गाय बचाने में लग गए तो हमारी सरकार नहीं चलेगी भारत में इसलिए तुम एक काम करो कि जितने कतल खाने चल रहे हैं गाए काचने के लिए उनमें मुसल्मानों की भरती कर दो और हिंदूओं को बताओ कि गाए देखो मुसल्मान काट रहे हैं तो हिंदूओं की भरती नहीं मुसल्मानों की भरती कर दो हिंदूओं को बताओ कि गाय मुसल्मान काट रहे है कट हमारे लिए रही है काट रहे हैं मुसल्मान खाते नहीं हैं हम खा रहे हैं काट रहे हैं यह हिंदूओं को जब यह पता चल जाएगा ये दोनों एक दूसरे को लड़ मारेंगे और ये लड़ने लगेंगे तो हमारी गद्धी सुरक्षित रहेगी और हम भारत पर एक हजार वर्ष तक राज करेंगे ये विक्टोरिया की चट्थी है लैंस डाउन को 1894 में लिखी गए इस चट्थी से पढ़कर मेरे समझ में आ गया कि पॉलिटिक्स क्या है इस देश में पॉलिटिक्स ये है कि गाय कटे अंग्रेजों के लिए और लड़ते रहें हिंदू मुसल्मान हम एक दूसरे को गाली देते रहें एक दूसरे की टांग खिचाई करते रहें और अंग्रेज मजा करते रहें इस तरह से अंग्रेजों ने वो एक जो पॉलिसी है ना बाटो और राज करो डिवाइड एंड रूल वो ये है तो इस डिवाइड एंड रूल में हमको फसाया गाय को कटवाया और एक दो नहीं करोणों गाय को कटवाया इस देश में एक कतल खादा जो कलकत्ता से शुरू हुआ धीरे धीरे भारत के हर कैंटेरिया में फैल गया साड़े तीन सो कैंटेरिया अंग्रेजों ने स्थापित किये साड़े तीन सो कतल खाने बना दिये गांदी जी इनी की खिलाफत करते थे अंग्रेजों के जमाने में गांदी जी को बार बार लगता था कि ये कतल खाने बंदोने चुए और गांदी जी के पहले एक और बहुत महान व्यक्ति हुए इस देश में जिनको बहुत पीड़ा होती थी इन कतल खानों के चलने से उनका नाम था स्वामी दयानंद सरस्वती जिन्होंने आरे समाज की स्कापना किया उन्होंने तो अपने जीते जी एक फौज तैयार कर दिया गोरक्षा के लिए स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक संगठन बना दिया जिसका नाम आरे समाज आज तक जीवित है सवासो वर्ष पुराना संगठन है कॉंग्रेस से भी पुराना संगठन कॉंग्रेस जो राजनेतिक दल है उससे पहले का ये आरे समाज है इसका एक ही काम था गोरक्षा करना और इस आरे समाजी संगठन ने पूरे देश के नौ जवानों को ऐसा चार्ज कर दिया था कि भारत के साथ लाख बत्तीस हजार गाओं में हर जगे गोरक्षा समीती बन गई थे 1870 से ये शुरू हुआ और 1894 में आकर ये आंदोलन अपने सबसे उच्चितम शिकर पर था और 94 में जब ये आंदोलन उच्चितम शिकर पर था तो भारत के हिंदू, मुसल्मान, सिक, इसाई, जैन, पार्सी, बौद सम मिलकर गोरक्षा में लगे हुए थे और अंग्रेजों के सामने एक प्रशन खड़ा कर दिया था कि एक भी गाए कटेगी तो अंग्रेजों की खैर नहीं तो अंग्रेज घबरा गए थे इसी घबराहट में रानी ने चिट्थी लिखी थी 1894 में कि अगर इस आंदोलन को तोड़ना है हिंदू मुसल्मानों को लड़ाना है तो तुम ये काम करो कि सारे कतल खानों में मुसल्मानों की भरती करो और हिंदूओं को बताओ कि गाए ये काट रहे और जब ये खबर अंग्रेजों ने फैलाई उसके बाद इस देश में हिंदू मुसल्मानों के दंगे शुरू हो गए मैं आपको विनमरता पूर उगताना चाहता हूं कि 1894 के पहले इस देश में एक भी हिंदू मुसलिम दंगा नहीं हुआ पहला हिंदू मुसलिम दंगा 1894 दिसंबर में हुआ रानी की इस चिट्थी के बाद और उसके बाद लाइन लग गई दंगों की फिर क्या हुआ आजादी का प्रशन पीछे आ गया गोरच्षा का प्रशन पीछे आ गया हिंदू मुसल्मानों का सामप्रदाइता का प्रशन सबसे आ गया गया और अंग्रे जोने हैं लगवग 60-70 साल तक इसी आग को जला कर रखा और इसमें समय समय पर घी डालते रहे वो कभी भी ये दोनों एक ना हो जाएं इसके लिए पूरी ताकत लगाकर अपने एजेंटों को उन्होंने भारत की बहुत सारी संस्थाओं में गुसा के बिठा दिया कि ये समाज एक ना हो जाए और इस तरह से बदस्तूर गाय कटती रही और हत्या होते होते करोडों की संख्या में पहुँच गई जब अंग्रेज गए 15 अगस तो 1947 को तो भारत के महात्मा गांदी जैसे कुछ क्रांतिवीर जो जीवित थे उन्होंने ये प्रश्ण उठाया के हाँ और कहा के अब अंग्रेज गए है जल्दी से गोहत्या बंद होनी चाहिए तो वो गोहत्या बंद होने के लिए भारत की संसद में प्रस्ताव आया और उस प्रस्ताव को लाने वाले एक बहुत अच्छे संसद थे उनका नाम था महावीर त्यागी वो कई बार संसद सब भी बने थे माने खासदार बने थे सोनीपत नाम का एक शेत्र है हर्याणा में वहां से वो जीत कराते थे और किसी राजकिये पक्ष के टिकट पर नहीं अकेले जीत कराते थे महावीर त्यागी जी के बारे में कहा जाता है कि जब वो संसद में खड़े होकर भाशन दिया करते थे तो पंडित जवारला नहरू सारे काम छोड़कर उनका भाशन सुना करते थे क्योंकि वो सरकार की इतनी खिचाई करते थे तो उसका जवाब कैसे देना है संसद में ये नहरू जी के लिए मुश्किल हो जाता था तो नहरू जी सब काम छोड़कर महावीर त्यागी जी का भाशन सुनते महावीर त्यागी जी ने बहुत बड़ा काम किया कि अंग्रेजों की ये जो राजनीत थी हिंदू मुसल्मानों को बांटने की गाय के प्रशन पर उसके सारे डॉकुमेंट्स पार्लिमेंट में उन्होंने डिस्रिब्यूट किये कि देखो असलियत ये है कोई मुसल्मान गाय का मास जादा नहीं खाता और कोई मुसल्मान गाय को कटवाना भी पसंद नहीं करता ये तो अंग्रेजों की चाल है हमको आपस में लड़ाने की और बड़बाद करने की तो ये चाल को समझ कर मुसलिम खासदारों ने भी समर्थन किया कि हाँ गोरक्षा होनी चाहिए विद्यक आने का समय आया विद्यक के समय पर आप जानते हैं संसद का नियम यह है कि बहस जब पूरी हो जाती है तो वोट लिया जाता है कौन किसके समर्थन में है तो इस पर वोट का समय आया वोट के समय में एक दिन पहले यह तै हो गया था कि भारत की संसद के मैकसिमम MPs सबसे ज़्यादा खासदार गोरक्षा के समर्थन में है और मुश्किल से कुछ MPs जिनकी संख्या दस भी नहीं थी वो गोरक्षा के विरोध में है तो दस एक तरफ हैं बाकी एक तरफ हैं तो इसका माने प्रस्ताव पारित होना है अगले दिन जिस दिन ये वोट के लिए आया तो पंडित नहरू ने कहा कि मुझे कुछ कहना वोट से पहले क्या कहना है जी पूरे संसत की निगा है नहरू जी की तरफ नहरू जी ने कहा कि अगर गोरक्षा का प्रस्ताव पारित हुआ तो मैं इस्तीफा दे दूँगा ये बात मुझे इसलिए कहनी पड़ी कि मेरे दोस्त संदीप ने नहरू जी का कोट किया है कई बार हमें भोका हो जाता है चहरा कुछ होता है असलियत कुछ होती है हमारे देश में अभी थोड़े दिन पहले से एक बहुत बड़ा मामला आया है सामने बहुत गंभीर मामला है वो अगर राजनीतिक लोग उसको थोड़ा बाजू में रखने तो भी देश के लिए बहुत गंभीर मामला है गंभीर मामला ये है कि रूस की खुफिया एजेंसी केजीबी के एक बहुत बड़े ओफिसर ने एक दस्तावेज आधारित किताब लिखे जिसमें उसने नाम लेके कोट किया है कि भारत के कौन-कौन प्रदान मंतरी, कौन-कौन मंतरी रूस से पैसा लेते रहे और रूस के समर्थन में इस देश में कानून बनाते रहे उस किताब में मित्रो खिन नाम का वो आफिसर है उसने लिखा है कि भारत में प्रदान मंतरियों का मुखोटा कुछ होता है, कारे कुछ होता है ये बात आपको समझ में आए, इसलिए मैंने सुनाए कि नहरू जी आजादी के पहले भाशन दे रहे हैं कि कतल खानों के सामने से गुजरता हूँ तो मुझे घिन आती है एक मिनट में खड़ा नहीं रह सकता खील का हुए मड़ राते हैं मेरी आत्मा मुझे कचोटती है प्रधान मंतरी बनने के बाद जब गोरकशा का प्रस्ताव आता है तो वही नहरू जी कहते है कि प्रस्ताव पारित हुआ तो मैं इस्तीफा दे दूँगा क्यों? कारण क्या है? इस पे खोज होनी चाहिए कि आजादी के पहले एक कहा और आजादी मिलते प्रधान मंतरी बनते इस्तीफा देने लगे अब उस जमाने में होता क्या था? नहरू जी की धंकी के इस्तीफा दे दूँगा तो पूरी पारलिमेंट धिल गई महावीर त्यागी को छोड़ कर क्योंकि उनके ऊपर इसका कोई असर नहीं था क्योंकि वो कॉंग्रेस के टिकट पर कभी चुनके नहीं आते थे तो जो कॉंग्रेस के टिकट पर चुनके आने वाले खासदार थे उनके लिए प्रश्न खड़ा हो गया अब क्या होगा नहरुजी इस्तिफा दे देंगे सरकार चली जाएगी पता नहीं दुबारा जीत के आएंगे के नहीं आएंगे मंत्री मंडल में सिस्थान मिलेगा के नहीं मिलेगा ये होता है न आज भी होती है न तकलीफ अभी थोड़े दिन पहले एंडिय सरकार चलती थी श्री अटल बिहारी वाजपे ने का इस्तिफा दे दूँगा देखा आपने कैसे तमाशा हुआ एक दिन ऐसा हुआ श्रीमति सोनिया गांदी ने कहा मैं प्रदान मंत्री नहीं बनूँगी आपने देखा कैसा तमाशा हुआ दिल्ली में ऐसे ऐसे खास दा बंदू तमंचा मैं अभी आत्मत्या कर लूँगा क्योंकि सोनिया गांदी हमारी वो प्रदान मंत्री नहीं बन रही है थोड़े दिन के बाद क्या हुआ वो वहाँ चले गए वो वहाँ चले गए किसी ने आत्मत्या किया क्या सोनिया गांदी प्रदान मंत्री नहीं बनी फिर भी किसी ने आत्मत्या किया क्या राजनीत में चहरे कुछ होते हैं मुखोटे कुछ होते है यतने सारे उधारण में आपको दे रहा हूँ एक ही बात समझाने के लिए मुखोटे कुछ होते है चेहरे कुछ होते है बिल्कुल जरूरी नहीं है कि कोई बात जो कहदी है उन्होंने पब्लिक ली उस पर वो टिकेंगे क्योंकि हिंदुस्तान की राजनीतिका यही सबसे बड़ा दुरुगुण है एक दिन बोलना अरे मुझे तो गलत कोट किया है अखवार वालों ने अखवार वाले सुना दें के देखो तुमने बोला है हाँ हाँ बोला है तो तुमने गलत अर्थ निकाल लिया इसका अब कितने अर्थ होते हैं किसी शब्द के यह पॉलिटीशियन से आप पूछें यह जो बीमारी है ना भारत में नहरू जी के समय से है आज की नहीं है मैं आपको यह समझाना चाहता हूँ और चुकि यह बीमारी उस जमाने से है इसलिए गोरक्षा का कानून आज तक बना नहीं इस तेश जब जब संसक में कोशिश हुई कुछ न कुछ अरंगा इसी तरह का एक और उधारन देता हूँ 1966 में आप में से कुछ लोग होंगे मैं तो तब पैदा भी नहीं हुआ था जिस समय की यह घटना है भारत के लाखों संतों ने एक बहुत बड़ा जुलूस निकाला दिल्ली में गाय रक्षा होनी चाहिए कानून बनना चाहिए कांदी जी तो तब थे नहीं बिनोवा जी थे गांदी जी के शिश्य थे उनका आशिरवाद लेके बहुत बड़े-बड़े साधू संत इकठे हुए स्वामी करपात्री जी महराज जो शंकराचारे के इस्थिती वाले संत हैं वो उन्होंने लीडर्शिप लिया गोरक्षा होनी ही चाहिए लाखों साधू संत इकठे हुए और उन्होंने कहा कि हम संसत को घेर लेंगे अगर सरकार गोरक्षा का कानून पारित नहीं करती स्वाभागी या दुर्भागी जो भी कहिए स्वामी करपात्री जी महराज के थोड़े दिन पहले के आशिरवाद से श्रिमती इंद्रा गांडी प्रधान मंतरी बन गई थी तो स्वामी करपात्री जी को लगता था कि इसको तो आशिरवाद मैंने दिया है अब ये कैसे मना करेगी मेरे काम को स्वामी जी को मालूम नहीं था चहरे कुछ होते है मुकोटे कुछ होते है अच्छा विनोवा जी ने भी आशिरवाद दिया था आपको मानू मैं श्रीमती इंद्रा गांदी को इंद्रा गांदी जब प्रधान मंतरी बनी थी तो उनकी political position बहुत कमजोर थी उनके सामने जो टककर में थे ना वो बहुत powerful leader थे निजलिंग अप्पा बहुत powerful आद्मे थे पूरा दक्षुन भारत उनके समर्थन में खड़ा था और तय था कि ये प्राहिम मिनिस्टर बनें गए निजलिंग अप्पा को अडंगी लगाकर श्रीमती गांदी प्रधान मंतरी बनी थी तो बहुत सारे संतों से आशिरवाद लिया था तो करपात्री जी ने भी दे दिया बिनोबा जी ने भी दे दिया अप्रधान मंतरी बनते ही याद दिलाया बिनोबा जी ने वो काम करो ना मेरा वो अत्या बंद करने के लिए कानून लाओ तो का बाबा अभी थोड़े दिन समालने तो दो तो बाबाने का कितना दिन लगेगा समालने में तो दिन बीटते गए और करपात्री जी महराज का धैरे चुक गया तो उन्होंने बहुत बड़ा जुलूस निकाल दिया सरकार को गेरना है संसत को कॉर्डन कर देना है कोई अंदर जाएगा नहीं कोई बाहर आएगा नहीं जब तक गोहत्या बंद नहीं होती आप जानते हैं क्या हुआ जिन करपात्री जी महराज के आशीरबाद से श्रीमती गांदी प्रधान मंत्री बनी थी उनी के ऊपर श्रीमती गांदी ने गोली चलवाई और एक नहीं सेकड़ों साधू उसमें मर गए लेकिन गोहत्या नहीं रुकी वो वैसे ही चले उसके बाद स्वामी करपात्री जी ने उनके शिश्य बताते हैं मैंने कभी उनसे सीधे बात नहीं की स्वामी करपात्री जी ने श्राप दे दिया और वो ये कहते हैं कि उसी श्राप का दुश परिणाम है कि जिस तरह से श्रीमती गांदी ने गोलियां चलवा कर मरवाया था गोरक्षा भक्तों को उसी तरह से श्रीमती गांदी मारी गए और ये अजीब संयोग है मैंने इस पे थोड़ा काम किया तो मुझे पता चला श्रीमती गांदी ने जिस दिन ये गोली चलवाई थी उस दिन गोपा अश्टमी थी भारत में गाय के पूजन का सबसे महत्वपून दिन है गोपा अश्टमी दीपावली के कुछ दिन बाद आता है और श्रीमती गांदी को जिस दिन गोली मारी गई वो दिन भी गोपाश्टमी थी ये सब हुआ लेकिन गोपाश्टमी रुकी दिनोंवा भावे जिनोंने आश्रवाद दिया था श्रीमती गांदी को वो जीवन के अंतिम दिनों में डिप्रेशन में चले गए इतने डिप्रेशन में चले गए कि उन्होंने आत्मत्या कर ले खाना पीना छोड़ दिया जैन संतों की भाषा में कहूं तो संथारा ले लिया और कॉंसिट्यूशन की भाषा में कहूं तो आत्मत्या कर ले इतने डिप्रेशन में गए बिनोवा जी और बिनोबा जी बार बार एक प्रशन पूछते थे कि मैं कोई बहुत बड़ी मांग नहीं कर रहा हूँ एक छोटी सी मांग है कि गाय का कतल बंद करा दो कोई बहुत बड़ी मांग नहीं है संसद के सब सदस से मानते है मैजोरिटी संसद इसके साथ में है और उन्होंने कहा कि गाय का कतल बंद हो जाए तो ये देवनार कतल खाना बंद हो जाए जो मुंबई में चलता है जिसमें 26,000 जानवर आज रोज कट रहे हैं उस समय 11,000 कटते थे छोटा सा प्रश्ण था नहीं हुआ और वो वहीं छूट गया उसके बाद अभी थोड़े दिन पहले जब NDA सरकार आई तो बड़ी मुश्किल से एक बिल तैयार करके संसद में पेश किया गया कि गाय की हत्या तुरंत रुकनी चाहिए कानून तुरंत बनना चाहिए सबेरे बिल पेश किया गया शाम को वापस ले लिया मैं आपको ये सुना कर क्या कहना चाहता हूँ हंदुस्तान में गाय का कतल बंद हो जाए ये हमारी सद एक्शा है लेकिन गाय का कतल चलता रहे उसके लिए कोई बहूँध बड़ा शड़ें तरह हो समझना जरूरी है हमारी तो सदिक्षा है कि गाए का कतल नहीं होना चाहिए लेकिन कोई बहुत बड़ा शड़ियंत्र है इस देश में जो गाए के कतल को लगातार चालू रखना चाहता है जब भी संसद में इस तरह की बहस होती है कुछ न कुछ इस तरह के सवाल खड़े हो जाते हैं एक दिन तो मैं खुद संसद की दर्शक दीरगा में था उस दिन बहस हो रही थी इसी गोरक्षा के प्रशन पर मैं गया था कि आज देखें संसद कौन किस समर्थन में है कौन किस पक्ष में सारे संसद एक बाजू में स्वर से बोल रहे हैं कि गोरक्षा होनी चाहिए मुस्लिम संसद जीम बनात वाला ने कहा कि अगर बिल पास होता है तो पहला वोट मेरा गोरक्षा के समर्थन में उनके साथ दूसरे मुस्लिम संसद खड़े हो गए हमारी आपत्ती खड़ी हो गई उसका नाम है शुश्री मम्ता बनर जी उसने कहा गाए का मास खाना मेरा मौली का दिकार है उसका क्या होगा गाए का मास खाना मेरा मौली का दिकार है उसका क्या होगा और मम्ता बनर जी ने सुप्रीम कोट के एक डिसीजन को कोट करके बोलना शुरू किया कि कोई कसाई गाय का कतल करता है ये उसका मौली का धिकार है उसका क्या होगा ये सुप्रीम कोट का जज्जमेंट है तो मामला कहां बिलकुल होते होते फिर फिसल गया इसी तरह से एक बार और हुआ हमारी संसद में सब तैं हो गया कि गोरक्षा का बिलपास ही हो जाना चाहिए सब हो जाना चाहिए एक महामहिम भारत देश में राश्रुपती पत का चुनाव लड़े हुए एक व्यक्ती जी-जी स्वेल खड़े हो गए कि मैं गाय का मास खाता हूँ मेरा क्या होगा तो मैंने उनको एक खत लिखा था जिसका जवाब उन्होंने नहीं दिया मैंने का आप गाय का मास खाते हैं खाते रहिए अपने घर में काट के ये कतल खाने तो बंद होने दीजिए आपको गाय का मास खाना है आप अपने घर में कतल कर ये काटिये उसे खाइए, आप में हिम्मत है तो अपने घर में गाय को काटिये, खाइए आपकी बीबी बच्चे भी आपको देखें उसको काटते हुए, खाते हुए पडोसी भी देखें आपको काते हुए, काटते हुए और अगली बार आप राश्रपती पद का चुनाव लड़े तो सब को पता तो चले कि ऐसा व्यक्ति इस देश में राश्ट्रपती बनना चाहता है जवाब नहीं दिया उसके बार क्योंकि इस तरक में क्या बुराई है आपको गाय का मास खाना है ठीक है खाईए ना घर में काट के खाईए उसके बाद बंद हो जाती है सारी वहस पिछले आजादी के 58-69 सालों में संसद में चार बार गंभीरता से गोरकशा पर बहस हुई है प्रस्ताव पारित होने तक आया है वोट करने तक नौबत आई है लेकिन किसी न किसी कारण से वो अटकता गया है कभी पंडित महरू के इस्तीफा देने की धंकी के कारण कभी हमारे देश में शुश्री मम्ता बनर जी जैसे इस खासदारों के ये कहने के कारण कि मैं गाय का मास खाती हूँ मेरे मौलिक अदिकार का क्या होगा कभी जी जी स्वेल के कारण और कभी सवेरे विद्यक पेश किया और शाम को बहस करेंगे दुबारा ये श्री अटल बिहारी वाजपई के बयान के कारण हर बार ये हुआ है मैंने इसको समझने की कोशिश की है कि आखिर गाय की रक्षा में ऐसा कौन सा प्रश्ण है या जानवरों की रक्षा में ऐसा कौन सा प्रश्ण है जो भारत की संसद इसको होने नहीं देना चाहती या भारत की संसद में ऐसे कुछ लोग हैं मित्रो खिन के शब्दों में अगर कहें जिनके चहरे कुछ है मुखोटे कुछ है तो हम ढूनने शुरू करें हमारे नजदीक में ऐसे कितने politician से खासदार हैं आमदार हैं जिनके चहरे कुछ है मुखोटे कुछ है ढूने हम कम से कम अपने बीच में खोजना तो शुरू करें ताकि ये गंबीर प्रश्ण आज नहीं तो कल हल हो सके क्योंकि हल तो करना ही पड़ेगा इस प्रश्ण को आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसो, परसो नहीं तो नरसो इस प्रश्ण को बहुत दिनों तक ताल के नहीं रखा जा सकता इसको ऐसे ही हल करना पड़ेगा जैसे कभी हमने कई गंबीर प्रशन हल किये भारत पाकिस्तान के बटवारे का प्रशन था बार बार टाल नहीं सकते थे तो हल किया थोड़ा दर्द हुआ लेकिन हल हुआ एक लाइन खीची गई कि वो पाकिस्तान है ये भारत है हमारे संपूर भारत के जीवन से जुड़ा हुआ है हम भारतवासी गांदी जी के शब्दों में अगर कहें कि हम सनातनी हिंदू हैं गांदी जी जब ये ताल ठोक के कहते हैं कि मैं तो सनातनी हिंदू हूँ क्यों हूँ क्योंकि मैं पूर जनम में मानता हूँ आज की दुनिया में चार बड़ी सब्विताइं तो मौजूद हैं, कम से कम. और इतिहास में बहुत सारी सब्विताईं आकर चली गए हैं. फिलipper हाल में चार मौजूद हैं. एक है इसलामिक सब्विता, एक है इसायत वाली सब्विता, एक है जुडाईजम वाली सब्विता, यहूदीजम वाली और एक है हमारी भारती सब्विता, चार तो पक्की हैं फिर भारती अता में बहुत सारी उप सब्विताएं हैं एक जैनिजम है, एक बुद्दिजम है, और बहुत सारे है ऐसे ही इसायत में बहुत सारी उपसबिताएं है ऐसे ही इसलाम में बहुत सारी उपसबिताएं है ऐसे ही जुडाइजम में है भारत की सबिता को छोड़कर इसलाम, इसायत और यहुदी तीनों सबिताओं में पुनर जनम नहीं माना जाता वो मानते हैं कि जनम एक बार होता है बार बार नहीं होता है इसलिए उस सब्विता में जो भी कुछ करना है वो एक ही जनम में करना है क्योंकि आपको दुबारा जनम नहीं मिलेगा मेरे बहुत सारे मित्र हैं, दोस्त हैं, अमेरिका में रहते हैं, यूरोप में रहते हैं, पहले मेरे साथ पढ़ाई करते थे लेकिन भागके चले गए अमेरिका, यूरोप और वो कई बार मुझे कुतर करते रहते वो कहते हैं यार देखो हमारा अमरीका तो बहुत अच्छा है अब वो हमारा अमरीका बोलते है हाँ लॉयल्टी इतनी चेंज हो गई है कि हमारा अमरीका बहुत अच्छा है जनम भारत ने लिया हवा यहां की खाई पानी यहां का पिया, मिट्टी में यहां खेले, भोजन यहां का किया, यहां के लोगों के खून-पसीने की कमाई के टैक्स के पैसे पर इंजिनिरिंग किया, भाग गए अमरीका, काम वहां कर रहे हैं, भारत को कुछ नहीं दे रहे हैं, कभी कभी ऐसान करते हैं यहां आ जाते हैं तो गालियां देके चले जाते हैं भारत में बहुत गंदगी है सड़क पे कुते गुमते रहते हैं गाय गुमती रहती है बहस गुमती रहती है और घर में छिपकली आ जाती है मच्छर आ जाते है यह कोई देश है रहने लाई चलो ह हमारा अमरीका बहुत अच्छा है और उनके माता पिता विचारे पूरे साल इंतियार करते हमारा बेटा आएगा आएगा बेटा वहां से हाई हलो कर देता है बस और माता जी मरने को तैयार है फिर भी कहता क्या करूँ प्लेन की टिकेट नहीं मिल रही है अभी अंतिम संसकार क माता जी से बड़ी हो जाती है तो ऐसे कुछ लोग जो भारत में पैदा हुए अमरीका चले गए तो कभी कभी मुझे कुतर्क करते है इस प्रशन पे भी कुतर्क करते है जब मैं उनसे कहता हूँ कि देखो भईया ये अमरीका की जो सब्विता है वो इसी से संचालित है वो कहते हैं देखो अमरीका में हर चीज फास्ट हो जाती है तुमारे देश में कोई भी चीज नहीं होती दस साल में नहीं होती पंदरे साल में नहीं होती हमारे अमरीका में तो एक फोन पे सब होता है और हमारे हर चीज फास्ट है गाड़ी चलती है तो दो सो चालिस किलो म प्रति हिंटे की रफ्तार से तुम्हारे Siya कलपना होती है क्या तो वो कहता जीवन बहुत अच्छा है तेज है बगयरा बगयरा अब मैं उनको धीमे से कहता हूं तुम्हें मालूम है वहां का जीवन क्यों तेज है क्योंकि वहां पुनर जनम नहीं होता आप इसको गंबीरता से सोचिए जिस जीवन में पुनर जनम नहीं है वहां क्या होगा जो करना है इसी जनम में करना है तो जल्दी जल्दी करनी पड़ेगी कि नहीं दूसरा जनम तो है नहीं तो जो करेंगे जल्दी करेंगे तो जल्दी करने के लिए जो टेक्नॉलजी बनेगी उसी में वो रहेंगे देखिए टेक्नॉलजी जो बनती है किसी भी देश में वो मानने था कि हिसाब से बनती है एक पहिया है मान लीजे मून तो वो है बाकि उस पहिये को आप हवाई जाज में लगा लीजे चाहे मोटर कार में लगा लीजे चाहे स्कूटर में लगा लीजे या बेल गाडी में लगा लीजे है तो पहिया अब वहां क्या है जीवन एक ही बार है भार भार मिलता नहीं है जो करना है एक ही बार में करना है मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है जर्मन है वो थोड़े दिन पहले आया था भारत दिल्ली में हम लोग बैठे बात कर रहे थे तो बड़ी चिंता करने लगा यार भारत देश ने नुकुलियर बॉम बना लिया है तो मैंने का तुम को क्या परिशानी है बना लिया तो तुम को क्या परिशानी है अरे यार पाकिस्तान ने भी बना लिया मैंने का क्या तुम की तुमारी प्राबलम क्या है जर्मनी ने भी तो बना लिया है France ने भी तो बना रखा है, Britain ने भी तो बना रखा है उसने का problem यही है कि इन में से किसी ने भी अगर गिरा दिया तो मैं तो मरने वाला हूँ तो मैंने का so what मरने वाले हो तो फिर पैदा हो जाना उसने का मैं नहीं मानता ना पुनरजनम होता है तुम मानते हो, इसलिए तुम तु दुबारा पैदा हो जाओगे, मैं तु नहीं आने वाला, मुझे तो ये दुनिया देखने को फिर कभी नहीं मिलने वाली, इसलिए मेरी चिंता है, ये एटम बंप, ये जो जल्दवाजी के लोग होते हैं, उनकी सबसे वड़ी चिंता है, कि ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, क्योंकि शान्ती से उन्हें इसी जनम में सब कुछ भोग ना है, सारा भोग इसी जीवन में करना है, चाहे एग्स हो जाए, चाहे डाइगिटीज हो जाए, चाहे कुछ हो जाए, भोग नहीं छोड़ना है, क्योंकि अगला जनम नहीं यह तो है यूरोप और अमेरिका अब भारत में देखो एक बार में एक गाउं में गया यह सची घटना सुनाता हूं आपको बस्तर नाम का एक जिला है च्छतीस गड़ में वहां में एक गाउं में गया तो वहां के सरपंच को मैंने कहा कि मेरा नाम राजीव दिखित है मैं आ अगर आपको यह समझ में आया तो तकलीफ हैं दूर करने के लिए आप प्रयास करेंगे मैं भी प्रयास करूंगा तो उसने का तकलीफ हैं दूर होने से क्या होगा तो मैंने का आपको दोड़ा सुख मिलेगा शांती मिलेगी तो उसने का वो तो अभी भी है मेरे पास सुख और शांती सही हूँ, परेशान तो आप है, जो हजार किलो मीटर यहां चल के आ गए मेरे गाओं में, मुझे तो कोई परेशानी में, ये है भारतियता, फिर मैंने पूछा आप सच में सुख और शांती में, उसने का हाँ, मैंने पूछा ये जो इतनी समस्याएं हैं, गरीबी, बेरोजगारी, भुक्मरी, इनका क्या, तो उसने का अगले जनम में हल करूँगा, जरूरी है कि सब इसी जनम में करूँ, मेरी एक आजी थी, वो अभी स्वर्गवासी हो गई, वो मुझे रोज यही कहती, तो इतना भाग भाग क्यूं करता है, आज इस गाउं में, कल इस गाउं में, तो मैंने का जल्दी भारत की समस्या हल होनी चाहिए, तो उसने का इसी जनम में, अगले जनम में हो जाएगी, क्यों चिंता करता है इतनी, यह जो brain है ना, यह जो mindset है, यह पुनर जनम में से निकलता है, मानि पुनर जनम में रहने वाले लोग और मानने वाले लोगों को किसी चीज की जल्दी नहीं है, इसलिए गोहत्या भी अगले जनम में रुख जाएगी, यही सोचकर हमारे खासदार वहां बैठे, उनको जल्दी नहीं है, अगले जनम में हो जाएगी, क्या फरक पड़ता है, यह तो हमारे मन की इस्थती तो यह है, तो जहां सब्विता का प्रश्णा आता है ना, वहां पर सवाल इस तरह से होते हैं, शुरू, तो भारत की सब्विता, दूसरे देशों की सब्विता से, एक मामले में जो अलग है, वो मूल यह है, कि हम पुनर जनम मानते हैं, वो नहीं मानते, आप जरा कल्पना करिए, कि जैसे ही आप पुनर जनम मानना शुरू करते हैं, तो आपकी दुनिया बिल्कुल बदल जाती है, क्या होती है, पुनर जनम क्या होता है, कब होता है, कैसे होता है, आत्मा कहां प्रवेश करती है, शरीर कैसे होता है, यह सारी थियोरीज आपके सामने खुलती है, तो उन थियोरीज को सपोर्ट करने के लिए, हमारे पास अपने लॉजिक है, उन में से एक logic है कि देखो भाई, पुनर जनम होता है, कर्म के हिसाब से जनम मिलता है तो हमने एक कर्म की तियोरी को उसमें लगा दिया, जिसको सब ही मानते हैं इस देश में चाहे वो जहन हो या सनातनी हिंदू हो, कर्म के सिद्धान्त को सब मानते हैं करम अच्छा करो गए तो अगला जनम अच्छा मिलेगा, खराब किया तो खराब मिलेगा, अब अच्छा और खराब किया तो हो सकता, मनुश्य जनम मिले, खराब करम किया तो चीटी बन गए, मक्षी बन गए, मच्छर बन गए, छिपकली बन गए, साप बन गए, मैड़क बन लेकिन अगले जनम में कुछ बी बने हैं अगले जनम में पर यह कमी वोरब बने तो यह सम्झे है चब सल के रहा। तो यह मारा मारी कप तक चलेगी इसलिए अहिंसा का सोचनर हमारे खासदार वहां बैठे उनको जल्दी नहीं है अगले जनम में हो जाए क्या फरक पड़ता है ये तो हमारे मन की इस्थती तो ये है तो जहां सब्विता का प्रश्ण आता है ना वहां पर सवाल इस तरह से होते है तो भारत की सब्विता दूसरे देशों की सब्विता से एक मामले में जो अलग है वो मूल ये है कि हम पुनर जनम मानते हैं वो नहीं मानते हैं अब जरा कलपना करिए कि जैसे ही आप पुनर जनम मानना शुरू करते हैं तो आपकी दुनिया बिलकुल बदल जाती है क्या होती है पुनर जनम क्या होता है कब होता है कैसे होता है आत्मा कहां प्रवेश करती है शरीर कैसे होता है ये सारी थियोरीज आपके सामने खुलती है तो उन थियोरीज को सपोर्ट करने के लिए हमारे पास अपने logic है उनमें से एक logic है कि دेखो भाई पुनर जनम होता है कर्म के हिसाब से जनम मिलता है तो हमने कर्म की थियोरी को उसमें लगा दिया जिसको सब ही मानते हैं इस देश में चाहे वो जहन हो या सनातिनी हिंडू हो कर्म के सिध्धान को सब मानते करम अच्छा करो गए तो अगला जनम अच्छा मिलेगा खराब किया तो खराब मिलेगा अब अच्छा और खराब क्या अच्छा करम किया तो हो सकता मनुश्य जनम मिले खराब करम किया तो चीटी बन गए मक्षी बन गए मच्छर बन गए चिपकली बन गए साप बन गए मैडग बन गए अब ये तो थियोरी है कि हम छिपकली हो सकते हैं चीटी हो सकते हैं साफ हो सकते हैं मैडग हो सकते हैं मक्षी हो सकते हैं मच्छर कुछ भी हो सकते हैं 84 लाख किसम के जीव जनतु हैं उन में से कोई भी जनम हमें मिल सकता है अगर कर्म अच्छे नहीं क अब इसके आगे हम गए, हमने क्या किया कि, बले हम अगले जनम में कुछ भी बनें, इस जनम में हम मनश्श हैं, लेकिन अगले जनम में अगर हम कुछ और बन गए, और हमने इस मनश्श जनम में रहते हुए, कुछ ऐसे ł cognitive उन्हे जीव जन्तों को मार डाला, लिया — कोई किसी को ना मारे अब कोई किसी को ना मारे, ये अहिंसा का दर्शन निकला है, पुनर जन्म की फिलोसोफी मेंसे फिर इसमें हमारे देश में बड़े ग्यानि लोग आ गए जैसे एक बहुत बड़े महान तपस्वी ग्यानी आगय जिनका नाम था महावीर स्वामी है तीर ठांकर हो गए उन्हों ने हमको ये ग्यान दे दिया उनको ग्यान तो अद्भुत हो गया केवल ग्यान जिसकी कल्पना है उनका केवल ग्यान ये है कि ये जो 84 लाख किसम के जीव जनतु है किसकी क्या भूमिका है ये उनको मालूम है और 14 वर्ष की उनकी जो तफस्या है वो इसी बात के लिए है कि ये स्रश्टी है प्रकर्ती है इसमें कोई जीव है वो कहां क्या कर रहा है दूसरा है उसको सपोर्ट कर रहा है तीसरा है उसका कॉंप्लिमेंटरी है तो ये सब क्या व्यवस्ता है ये उनको ग्यान हुआ है तो वो क्यवल ग्यान है तो वो बोल कर चले गए कि देखो भाई ये जीव प्रकरती बहुत व्यवस्तित तरीके से चल रही है इसको डिस्टर्ब मत करना क्योंकि इनके जिन्दा रहने से तुम जिन्दा हो तो उनका छोटे भी जीव को हानी नहीं पहुँचाना चाहे वो देखा हुआ है या नहीं देखा हुआ है कई जीव ऐसे होते हैं जो आख से दिखते हैं कई नहीं दिखते हैं तो जो नहीं दिखते हैं उनको भी हानी नहीं पहुचनी चाहिए जो दिख रहे हैं उनको तो पहुचना ही नहीं चाहिए और फिर उन्होंने जीवों की शिरनिया बना दिया एक इंद्रिय जीव है, दो इंद्रिय जीव है, तीन इंद्रिय जीव है, पंचे इंद्रिय हम आते हैं, ऐसे ऐसे बना दिया और उसके लिए उन्होंने पूरी फिलोसफी बना दिया, कि इसको मारोगे तो ये पाप है, इसको मारोगे तो ये पाप है, वगरा वगरा निकला सब पुनर जनम मैंसे हैं तो हम चुकि पुनर जनम को मानते हैं पुनर जनम में 84 लाख योनिया हैं तरह तरह के जीव जन्तु हैं हमारा जनम किसी भी योनी में हो जाए हमको भी कोई ऐसे हमारे जैसे हमने किसी को मारा तो बैलन्स तूटेगा तो इसमसे हम अहिंसा की तरफ बढ़ते चले गए और डीप और डीपर होते चले गए अहिंसा का एक स्थूल स्वरूप और अहिंसा का एक सुक्ष मशुरूप दोनों इस देश में विक्सित होता चलागा इसलिए हमारे दिल में बहुत जादा चोट लगती है जब गाय हत्या की बात होती है पशु हत्या की बात होती है जीव हत्या की बात होती है हम विचलित हो जाते हैं क्योंकि हजारों साल की माननिता से हमने ये ग्रहन किया है हमारा विचलन इसके लिए होता है और इसी दुनिया में कुछ ऐसे भी लोग रहते हैं जो मार के खा जाते हैं उनको कोई विचलन नहीं है क्योंकि उनके आप पुनर जनम नहीं होता है और पुनर जनम नहीं होता है तो जी भत्या करना कोई पाप नहीं है फिर उनको ये समझा दिया गया है कि आप जब पुनर जनम मानते नहीं है तो पूरी प्रकरती में जो भी कुछ है वो इसी जनम के लिए है तो खाओ, मौच करो, भोग करो खाओ प्यों, मौच करो वो फिलोसफी आई तो खाओ प्यों, मौच करने में अगर प्रकरती का नाश होता है हम ने जो कुछ बनाया साइन्स और टेक्नोलोजी में वो प्रकरती के सहयोग से और प्रकरती के संरक्षन पर आधारित है हम जब पुनर जनम में गए तो फिलोसफी कहां तक गई फिलोसफी गई इशा वास्यम इदम सर्वं यतकिंच जगत्याम जगत्तेन त्यक्तेन बुन्जी था मागरदे कस्सिद्धनम जो कुछ भी इस चराचर जगत में हैं वो सिर्फ तुमारे लिए नहीं है औरों के लिए भी है और तुमारा उस पर अधिकार उतना ही है जितना तुमारे लिए है सब कुछ तुमारा नहीं है आने वाली पिड़ी के लिए है इसलिए त्याग पूरवग भोग करो और पडोसी के लालच में मत फसो मागरदे कस्सिद्धनम तो हमने बना दिया उसको और यही फिलोसफी अलग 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 महावरों में अनेक अनेक संपरदायों में आई मूल वो यह है इसलिए हम को दिल में चोट होती है और गांदी जी को भी चोट होती है कि गाए का कतल क्यों हो रहा है क्योंकि मैं कभी गाय बन गया तो मेरा भी होगा बहस का कतल क्यों हो रहा है क्योंकि मैं कभी बहस बन गया तो मेरा भी होगा और जब आप इस फिलोसफी में आगे जाते हैं तो टेकनोलजी कैसी होगी टेकनोलजी आप वही लाएंगे जो इसको संरक्षित रखे जो भी इसको disturb करे ऐसी कोई technology आपके काम की नहीं होगी तो हमने technology कैसी बनाई बैल गारी का पहिया बनाया हवाई जाज का नहीं क्योंकि बैल गारी का पहिया धीरे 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 rotate करता है और धीरे चलने वाली चीज जमीन पर pressure कम डालती है उससे जीवों की हत्या कम होती है इसलिए बैल गारी का पहिया बनाया इसलिए नहीं कि हम पिछडे हुए है पहिया हमने जब बना लिया तो हवाई जाज का भी बना सकते थे पहिया पहिया होता है लेकि हमने समझ भूच कर बैल गारी को चुना है क्योंकि इसमें नियुनतम जीव हत्या होती है हम किसी से पिछडे हुए नहीं है बहुत सोच समझ कर हमने बेल गाड़ी को आप्शन में लिया है दूसरी तरफ यूरोप वाले हैं अमरीका वाले हैं उनकी समझ यह यह है कि जो करना इस जीवन में करना है बाद में जीवन नहीं है तो हर चीज तेज करनी है तो स्पिर्ड के साथ करनी है हवाई जाज का पईया बना लिया अब हम कहां फस गए हैं उन्होंने जी हवाई जाज का पईया बना लिया इसलिए वो फारवर्ड है हमने बेल वाली का पईया बना लिया बेकवर्ड है ये सबसे बड़ा हमारे मन में बैठा हुआ दुश्चक्र है दुनिया में कोई फारवर्ड बेकवर्ड नहीं होता है अपनी अपनी मानिताओं के हिसाब से चीज़े तै होती है हम जब ये कहते हैं अमरीका वाले फारवर्ड हैं हम बेकवर्ड हैं तो हम कभी भ बुल जाते हैं, अभी थोड़े दिन पहले अमरीका में एक दुरगतना हुई, उनके यहां भी सुनामी और थोड़े दिन पहले आया रीटा, दो पानी के बड़े जलले आये उनके यहां, केटरीना ने अमरीका के तीन राजियों का सफाया कर दिया, वो आपने सबने सुना है तीन राजियों का सफाया हुआ लाखों लोग बरबाद हुए घर तूट गए सब कुछ होगा सडक पे आ गए फिर आपने ये भी सुना होगा पांच दिन तक सरकार ने कुछ नहीं किया लेकिन हम उसकी चर्चा नहीं करते हमारे यहां हो जाए तो उस पर गाना गाने लगते अमरीका की सरकार ने पांच दिन तक लाखों लोगों की ख़बर सुद क्यों नहीं लिया क्योंकि वो ब्लैक्स थे काले लोग है जिन राजियों में ये कैटरीन आया वहां की मैजोरिटी पॉपुलेशन ब्लैक है तो जॉर्ज बुश को उनकी कोई चिंता नहीं है क्यों प्रश्णी नहीं है पुनर जनम का चिंता क्यों होनी चाहिए जिनके आप पुनर जनम का प्रश्ण होगा ने उनको चिंता होगी कि अगली बार ब्लैक होके पैदा हो गए तो हमारे साथ भी कोई ये करेगा जॉर्ज बुश को चिंता ही नहीं है कि अगले साल ब्लैक भी हो सकते है वो गयता ये आखरी जीवन है जो करना इसी में करना है उसको चिंता नहीं है सारी दुनिया के अक्वारों में लेक लिके गए और कहा गया कि अमरीका अपने को बहुत बड़ा तीस मार्खा कहता है और जन हित का रख्षक कहता है लेकिन अपनी जनता के साथ अमरीका के राश्रोपती क्या कर रहा है पांच दिन तक ना पुलिस भेजी ना सेना भेजी ना कुछ भेजा ना सामान भेजा लोग बिचारे ठिटूरते रहे सड़क पे मरते रहे और जानते हैं आगे क्या हुआ आगे ये हुआ कि जिन लोगों को भूकंप ने या तूफान ने प्रभावित किया है उन सब लोगों ने एक दूसरों को जम कर लूटा एक दूसरे की माताओं बेटियों के साथ जम कर बलातकार किये एक दूसरे की जेवें काटी ही एक दूसरे के घरों में घुसके सामन लेके आ गए भयंकर लूट मार अमरीका में चलती रही साथ दिन तक फिर जॉर्ज बुश को समझ में आया कि लॉइन डॉर्डर की प्राबलम है तब उसने आर्मी बेजी वहा लेकिन आर्मी भी उसको कंट्रोल करने में तीन दिन और लगया माने दस दिन तक अमरीका में जम कर तांडब हुआ और जल जले से प्रभावित लोगों ने एक दूसरों को मारा एक दूसरे को लूटा एक दूसरे के साथ बलातकार किये घरों में आग लगाई सब कुछ हुआ ये है सब बिता अभी भारत की बात करता हूँ भारत में भी सुनामी आया था और हमारे भी तीन राजियों से बुरी तरह से प्रभावित हुए थे और सुनामी के बाद हमारे मुंबई में तो पूर आ गया बाड़ा गय और मुंबई के आजू बाजू के करीब 400, 500 गाओं बुरी तरह से प्रभावित हुए थे इन दोनों ही दुरगटनाओं में मैंने काम किया था सेवा के रूप में और हर जगे मैंने देखा कि भारत में जहां ये भयंकर आपत्ती आई है वहां एक भी भारतवासी ने दूसरे को नहीं लूटा किसी भी भारतवासी ने किसी की बहन के साथ बलातकार नहीं किया किसी भी भारतवासी ने किसी माँ के साथ बत्तमीजी नहीं की सब ने एक दूसरे को मदद किया ये है सब्भिता क्यों पुनर जनम होता है हाँ सारे देशवारे कट्थे होके पहुँच गए कि भाई इनकी मदद करो मदद करो आप मैंसे भी कुछ गए होंगे क्यों क्या मालूम अगले जनम में हमारे साथ ऐसा हो जाए तो ये जो पुनर जनम है ना ये बहुत कुछ कराता है अगर हम पुनर जनम से नहीं बने हों तो हम भी वैसा ही विभार करेंगे जैसे अमरीका में होता है तो पुनर जनम की ये फिलोसफी है जिसने हमको बांधा है एक साचे में हम वैसे ही रियक्ट करते हैं जैसी हमारी फिलोसफी है और साइंस और टेक्नोलजी को वैसे ही आगे बढ़ाते हैं जैसी हमारी philosophy है अभी देखो science technology पे मैं आता हूँ समझा रहा हूँ आपको मेरी माँ जाडू लगाती है बच्पन से मैं उसको देखता हूँ घर में जाडू लगाते हूँ तो एक बार मैंने मेरी माँ को पूछा ये जो जाडू है उसके आगे का हिस्सा ऐसे खुला हुआ है पीछे का बंद है क्यों आगे पीछे एक जैसा क्यों नहीं तो मिरी माने समझाया देख ये आगे का हिस्सा खुला हुआ है इसलिए की जाडू लगाओँ तो cheatी ना मर जाए उसके नीचे खोल के रखा उसको तो इस्पेस है ना छीटी को निकल के जाने के लिए एक सीख से दूसरे सीख के बीच में स्पेस है तो उनिकल के चली जाए ये है टेकनोलजी हमने जाडू भी बनाई है तो ये ध्यान रखा है कि उसके नीचे छीटी ना मर जाए और भारत में एक तो सीख जाडू होती है और एक तो दूसरी जाडू होती है जो बहुत ही साफ्ट होती है क्या करते हैं उसको फूल जाडू करते हैं उसको भी बनाते समय ध्यान रखा है कि अगर उसमें स्पेस नहीं हो तो जालते समय चीटी जिन्दा जाए ये है हमारी टिक्नोलजी अब यूरोप वालों ने क्या किया उन्होंने बनाया है एक मशीर हाँ जो खीच लेता है सब को अपने अंदर देखा है डस्ट खीचता है कहते तो उसको डस्ट क्लीनर है लेकिन वो डस्ट क्लीनर नहीं है डस्ट सकर है डस्ट को खीचता है और डस्ट के साथ चीटी को भी खीच लेता है चीटे को भी खीच लेता है कौकरोच को भी और सब को खलास करता है ये है टेक्नोलजी अब हम इसी में फसे रहे हैं हम तो पिछड़े हैं ज़ाडू बनाया है वो तो बहुत आगे हैं फॉरवर्ड हैं क्योंकि उन्होंने डस्ट सकर बनाया है ये हमारी मूर्खता है कोई अगड़ा पिछड़ा नहीं होता दुनिया हर देश अपनी सबविता और अपनी माननिता के हिसाब से आगे बढ़ता है हमारी सबविता है पुनरजनमWally इसलिए हम जो भी करेंगे उसको ध्यान में रखकर करेंगे हर जगे आप यही देखेंगे हिंदोस्तान में जो भी स्वदेशी टेक्णोलोजी बनेगी आगे बढ़ेगी उसमें हर जगे आप यही पाएंगे अगर वो टेक्नोलोजी किसी ऐसे व्यक्ती ने बनाई है जो खरा हिंदुस्तानी है अमरीका रिटर्न है तो कबाड़ा करेगा इस तेश हाँ, क्योंकि वहाँ जो देखके आया ना कच्रा वो सब यहाँ चालू कर देगा क्या फाल तू काम करते हो जारू लगाते हो, डस सकर लेके आओ उसको थोड़ी देर बिजली लगाओ पूँ पूँ करो, खींचलो सब अब उसमें कितनी चीटी मरे, कितने मख्ची कितने मख्खर, उसकी कोई चिंता नहीं कियोंकि उसको पुनर जनम में मतलब नहीं जो है वो इसी जनम में हैं फिर हम क्या करें उसकी नकल करकर के हमारे घर में लेखे आएं, फिर अपने को करें हाँ, हम बहुत smart हैं, हम तो बहुत forward हैं, हम तो बहुत intelligent हैं, हम से बड़ा मूर्ख कोई नहीं बिना अपनी सभिता को समझे हुए बिना अपनी संस्कृती को जाने हुए दूसरों पर टिपणी करना और अपनों को उससे नीचे मान लेना यही मूर्खता है हम तो इसी में फसे हैं तो जब भी ये बात खड़ी होती है न जान्दी जी के सामने हो या आपके सामने गाए कट रही है बहस कट रही है तो जो भारती अता के लोग है जो पुनर जनम में मानते है जो सनातनी हिंदू है भले किसी भी संप्रदाई के है उनके दिल में कसक उठती है कि ये गाए क्यों कटती है कर नहीं पाते हों वो अलग बात है कसक तो है दिल में और इतनी तीवर कसक है कि आप जड़ा खुल कर बात कर लो तो इतना फट पड़ते हैं कि गाय बचाने के लिए मुझे मेरी जान देनी पड़े तो मैं तयार क्यों आता है इतना तीवर हमें उद्वेग यह जो हमारे मंच पर थोड़ी देर पहले विलास भाई बैठे थे ना 74 साल की उमर में उनके मन में इतना उद्वेग क्यों है वो इसलिए है उनर जनम की माननेता है और हम सब इस माननेता से बधे हुए है तो अब हमारे सामने प्रश्न क्या है हमारे सामने प्रश्न ये है कि जिस माननेता को हमने धारन किया है उसके अनरूप अपने देश की कानून व्यवस्था होनी चाहिए या कानून व्यवस्था के अनरूप हमारी माननेता होनी चाहिए ये प्रश्न है सबसे बड़ा कतल खानों का बंद होना नहीं होना ये इस प्रश्ण से तै होने वाला है हिंदुस्तान में कानून बने है, काइदे बने है को अंग्रेज बनाकर चले गए उन कानूनों के अमसार गाय का कतल नहीं हो सकता लेकिन बुड़ी गाय का हो सकता है उसी कानून के अमसार अंग्रेजों का बनाया हुआ कानून जब उन्होंने बहुत दवाव में आके तै किया और बाद में भारत सरकार ने इसको राज्यों के इस तर पर बनवाया केंद्र ने तो आज तक नहीं बनाया भारत में आप जानते हैं अठारे राज्यों जिन्होंने ये कानून बना दिया है उसमें महराश्यों भी एक है कि गाय का कतल तो नहीं करेंगे लेकिन अस्वस्थ गाय है तो कर लेंगे स्वस्थ का नहीं करेंगे अस्वस्थ का कर लेंगे तो स्वस्थ और अस्वस्थ होने के बीच में एक बहुत बारीक लाइन है एक डॉक्टर बैखता है कतल खाने के गेट पर जो यह सर्टिफिकेट देता है कि यह स्वस्थ है यह अस्वस्थ है उसके सर्टिफिकेट से तै होता है एक बार में देवनार कतल खाने में गया मेरी आखों के सामने बहुत अच्छी अच्छी सुन्दर सुन्दर गाए एक दम स्वस्थ कटने के लिए गई और गेट पे डॉक्तर बैठा था मैंने का भाई कानून ये कहता है महाराश्र का कि गाए नहीं कटनी चाहिए उसने का कानून में ध्यान से पड़ो लिखा है कि बीमार गाए कटनी चाहिए मैंने देखा बात सही है स्वस्थ तो नहीं काट सकते अस्वस्थ तो काट सकते तो मैंने का कैसे मालूं तुम को ये अस्वस्थ है उसने का मेरा स्रेटिफिकेट है तो मैंने का तुम अस्वस्थ कैसे बना सकते हो किसी गाय को उसने का बहुत आसान है किसी भी स्वस्थ गाय के पाओं में डंडा मार दो लंगडा के चलने लगे अस्वस्थ हो गई किसी भी गाय की पूछ काट दो अस्वस्थ हो गई, कान काट दो अस्वस्थ हो गई, पांच दिन भूका रखो चल नहीं पाएगी, अस्वस्थ हो गई तो कटने के लिए जाएगी, कानून से जाएगी उसमें माननिता का प्रश्ण नहीं है, कानून का प्रश्ण तो इस समय भारत के 18 राज्यों में ये कानून है कि गोरक्षा के लिए लेकिन हर कानून में ये लगा हुआ है कई राज्यों में ये है कि बचला अगर तीन बरस से छोटा है तो नहीं कटेगा तीन बरस से एक दिन भी उपर है तो कट्ने को जा सकता है तो कानून बना दिये उन्होंने और हम हिंदुस्तानी जो देश चलाते हैं अंग्रेजियत की माननिता से इतने प्रेरित हैं कि इस तरह के कानूनों को सुधारते रहते हैं 58-59 साल से जडमूल से खतम नहीं करते अपनी माननिता के अनुसार कि गाए बीमार हो या स्वस्त तुमको क्या लेना देना तुमने पैदा नहीं किया तुम मारते कैसे हो उसको जिसने पैदा किया है वो तरह करेगा कि इसको कब मरना है कब नहीं मरना है तुम कौन होते हो बीच में अरंगा लगाने वाले ये तो माननिता का प्रश्ण है कानून में नहीं आता तो अब इस देश में हमें ये तै करना है कि कानून का राच चलेगा कि माननिताओं का प्रश्ण ये है इस देश हमें तै करना है पुढारियों को तै नहीं करना है वो तो हमें और आपको उल्लू बना रहे हैं जैसे अंग्रेज बनाते थे धाई सो साल उन्होंने बनाया 58-69 साल हो गए ये काले अंग्रेज हमको उल्लू बना रहे हैं वो तो गोरे अंग्रेज थे ये काले अंग्रेज हैं सब को से कोई अंतर थोड़ी है इन में ऐसी ही बातें करते हैं जैसे अंग्रेज करते थे और कभी-कभी तो शर्म भी छोड़ के बातें करते हैं अभी वर्तमान प्रधान मंत्री डॉक्टर मन महान सिंग आठ जुलाई सन 2005 को लंदन गए Oxford University में डिग्री लेना है तो वहाँ भाशन दे दिया कि हमसे गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया भारत से आपको मालूम है यह भाशन दिया उन्होंने Oxford हमसे गलती हो गई जो हमने भगा दिया अंग्रेजों को तो अगर इसी को ही विशलेशन करना शुरू करें कि एक सरदार है मनमोहन सिंग जो कहते हैं कि अंग्रेजों को भगाना गलती हो गई एक सरदार था भगत सिंग जो अंग्रेजों को भगाए बिना चेन नहीं लूँगा इसका संकल्प लेके बैठा था एक सरदार मनमहं सिंग, जो अंग्रेजों को भगाने को गल्टी मानते हैं, अंग्रेजी साशन को भारत को उपहार मानते हैं, कि अंग्रेजी साशन बहुत अच्छा था, जिसने हमको न्याय दिया, कानून दिया, सब्विता दिया, सिक्षा दिया, टेक्नॉलेजिन दिया, सा प्रश्ण जो है न वो कानून का नहीं है माननिताओं का प्रश्ण है अब मन्मोहन सिंग की माननिता है कि अंग्रेज बहुत अच्छे थे तो अंग्रेजी कानून भी अच्छे है तो मन्मोहन सिंग तो अंग्रेजी कानूनों को ही आगे बढ़ाएंगे न जिनकी माननेता है वो तो वही करने वाले है आपकी माननेता है चीटी नहीं मरनी चाहिए तो आप जाडू लगाते समय ध्यान रखते हैं के नहीं रखते हैं उनकी माननेता है ही नहीं है तो वो ध्यान क्यों रखेंगे कतल खाने चलें नचलें क्या फरक पड़ता है तो यह माननिताओं का प्रश्म जब आता है तो सरकार कहा जाती है कानून के साथ माननिताओं के साथ नहीं जाती है तो कानून इस तरह के हैं कि कतल होते जाएं और अब नएने कानून ऐसे बनाए जा रहे हैं उसमें से एक कानून अभी थोड़े दिन प इसकी मात्रा दोगुनी कर दी जाए ये पॉलिसी बनी है तो इसका अर्थ क्या हुआ अभी 3600 कतल खाने चलते हैं तो इनकी संख्या 10,000 करनी पड़े यही होगा न तो इस पॉलिसी के तहट 16 पूर में दो कतल खाने खुलने जा रहे हैं ये है कहानी इसी पॉलिसी के तहट नागपुर में एक नया कतल खाना खुलने जा रहा है और इसी पॉलिसी के तहट पंधरपुर में एक कतल खाना खुलने जा रहा है इसी पॉलिसी के तहट थोड़े दिन में तुल्जापुर में खुलेगा इसी पॉलिसी के तहट अक्कल कोट में खुलेगा फिर क्योंकि पॉलिसी तो माननिता से नहीं चलती ना वो कानून और नियाए से चलती नियाए की परिभाशा वो नहीं जो हमारी माननिता वाली है नियाई की परिवाशा वो जिसको law कहते है justice नहीं law अलग है, justice अलग है तो इस policy के तहट भारत सरकार में तै कर दिया है क्योंकि ये अंग्रेजियत की माननिता है ना तो उसी अंग्रेजियत की माननिता से अब सब कुछ संचालित है इस देश में कुछ बदला नहीं है अंग्रेज चले गए है, अंग्रेजियत की सारी नीतियां चल रही है अंग्रेज चले गए है, अंग्रेजों के बनाए गए सारे कानून चल रहे है अंग्रेज चले गए हैं अंग्रेजों का बनाए गया पाठिक्रम इस देश में चल रहा है अंग्रेज लोग लेकिन इस अंग्रेजियत को विदा करो हमने उल्टा किया है अंग्रेजों को विदा किया है अंग्रेजियत को नहीं छोड़ा तो अंग्रेजियत साशन तंत्र में भी है, कानून में भी है, सिख्षा में भी है, हमारे देनिक जीवन के विवहार में भी है उसी अंग्रेजियत ने भारत सरकार को प्रेरित कर रखा है जो भारत सरकार कहती है कि मीट एक्सपोर्ट डबल होना चाहिए अब तक हमारे देश में 72 लाख मीटरिक तन मास उत्पादन होता है सरकार चाहती है कि ये 140 लाख मीटरिक तन हो जाना चाहिए इसके लिए जितने पैसे की जरूरत है केंदर सरकार देने को तैयार है और केंदर सरकार ने कहा है कि सारे कतल खाने खोलो सबसिडी हम देंगे और कतल खाना खोलने के लिए एक करोड रुपए तक की सबसिडी आराम से मिलती है और कई करोड रुपए का करज बिना ब्याज के मिलता है अगर ये कानून का प्रश्ट नहीं होता, अंग्रेजियत का प्रश्ट नहीं होता तो 140 लाख मीटर तन हो जाना चाहिए इसके लिए जितने पैसे की जरूरत है केंदर सरकार देने को तयार है और केंदर सरकार ने कहा है कि सारे कतल खाने खोलो सबसिडी हम देंगे और कतल खाना खोलने के लिए एक करोड रुपए तक की सबसिडी आराम से मिलती है और कई करोड रुपए का करज बिना ब्याज के मिलता है अगर ये कानून का प्रश्ट नहीं होता, अंग्रेजियत का प्रश्ट नहीं होता तो क्या होता माननिता का अगर प्रश्ण होता तो इस देश की माननिताओं के हिसाब से सजाया हुआ है और दूसरे का कोई हस्तक्षेप आप उसमें पसंद नहीं करते हैं तो अपने देश को अपनी माननिताओं के हिसाब से सजाईए दूसरे के हस्तक्षेप को क्यों पसंद क क्योंकि ये जो हमारा छोटा घर है इनी छोटे छोटे घरों से मिलकर देश बनता है जो बड़ा घर है ये तो नहीं चलने वाला कि घर हम हमारी माननिता के हिसाब से चलाएं और देश को विदेशी माननिताओं के हिसाब से चलाएं या विदेशी नीतियों के हिसाब से चलाए ये तो नहीं चलने वाला और अगर ये चलेगा तो हर समय संगर्ष होगा ये कुछ इस तरह से होगा मैं आपको सरल सब्दों में समझाता हूँ घर आपने समारा है अपने हिसाब से कोई पडोसी आके कहे जी उड़त की दाल खाओ रोज तूर की अच्छी नहीं होती और बैंगन का भरता खाओ ये बटा का अच्छा नहीं होता और दूदी भोपले का ये करो ये अच्छा नहीं होता रोज आपको आके सबेरी सबेरे भाशन दे कितने दिन सुनेंगे कहेंगे भाई तू जा तेरे घर में कर हमें क्या करना है वो हम तै कर लेंगे तू कौन होता हम उड़त की डाल खाएं के तूर की डाल खाएं तू कौन होता ये बताने वाला कि हम दूदी भोपले का रस पी है के नई पी है होता कौन है तू हमारे घर में हम तै करेंगे अगर हम अपने घर के लिए अधिकार पूर्वक इतनी तीव वर्ता से कहते हैं तो देश के लिए क्यों नहीं कहते कि हमारे देश में क्या करना है वो हम तै कर लेंगे या अंग्रेजियत की संसद कौन होती है या अंग्रेजियत के कानून चलाने वाले पुडारी कौन होते हैं देश हमारा है, समाज हमारा है हम तेह करेंगे इस देश में क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए जितनी तीवरता से हम हमारे घर के लिए कहते हैं उतनी तीवरता से समाज के लिए कहें, देश के लिए कहें, जी उड़त की दाल खाओ रोज, तुवर की अच्छी नहीं होती, और बैंगन का भरता खाओ, ये बठाटा अच्छा नहीं होता, और दूदी भोपले का ये करो, ये अच्छा नहीं होता, रोज आपको आखे सबेर सबेर भाषण दे, कितने दिन सुनेंगे, कहेंगे भाई तू जा, तेरे घर में कर, हमें क्या करना है, वो हम तै कर लेंगे, तू कौन होता, हम उड़त की दाल खाएं के तूर की दाल खाएं, तू कौन होता, ये बताने वाला, कि हम दूदी भोपले का रस पी हैं के नहीं तोता कौन है तू? हमारे घर में हम तै करेंगे. अगर हम अपने घर के लिए अधिकार पूरवक इतनी तीवरता से कहते हैं, तो देश क्यों लिए क्यों नहीं कहते? कि हमारे देश में क्या करना है वो हम तै कर लेंगे? या अंग्रेजियत की संसद कौन होती है? या अंग्रेजियत के कानून चलाने वाले पुड़ारी कौन होते हैं? देश हमारा है, समाज हमारा है. हम तै करेंगे इस देश में क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए? जितनी तीवरता से हम हमारे घर के लिए कहते हैं, उतनीती वृता से समाज के लिए कहें, देश के लिए कहें तो इस समस्या का समाधान पांच मिनट में निकलता है उस दिन तक रखो, जिस दिन तक उपयोग करना है नहीं है, तो खतम करो उसको तो हमारी सरकार इस समय थ्योरी ओफ यूटिलिटी में फसी हुई है और सरकार ही नहीं, पुढ़ारी भी उसमें फसे हुए है तो तरक क्या देते हैं जी, जो जानवर उपयोगी नहीं है उनका कतल क्यों नहीं कर देना चाहिए, ये तरक आता है तो उनको पूछना चाहिए, कि हमारी माननिता में तो ऐसा कहने का अधिकार किसी को नहीं है कि क्या उपयोगी है, क्या उपयोगी नहीं है क्योंकि जिसने ये प्रकरती बनाई है, वो कहे तो समझ में आता है कि ये उपयोगी है और ये उपयोगी नहीं है तुमने तो कुछ नहीं किया है इस प्रकरती में तुम कौन होते होते है करने वाले कि ये उपियोगी है या ये उपियोगी नहीं है और अगर यही प्रशन मान के चले कि गाये दूद नहीं देती तो उपियोगी नहीं है बैस दूद नहीं देती तो उपियोगी नहीं है इसलिए इनका कतल करो तो उनसे पूछो जो ये थियोरी देते है कि भाई थोड़े दिन के बाद तो तुमारी आई भी दूद नहीं देती तो पूछो ना वो भी उपियोगी नहीं है उसको भी कतल करो और थोड़े दिन के बाद तो तुम्हारे वडिल किसी काम के नहीं है वो भी उपियोगी नहीं है तो उनको भी कतल करो क्योंकि theory of utility तो बहुत खतरनाक है अगर आप ऐसे ही अपने जीवन को चलाएंगे कि क्या उपियोगी है क्या उपियोगी नहीं है तो थोड़े दिन के बाद तो आपके लिए कुछ भी उपियोगी नहीं होगी जो कतल खाना बनाने की मुहिम में लगे हुए है और मैं आपको बता दूँ कि वो बहुत minority के लोग है जो कतल खाना बनाना चाहते हैं उसमें महावपोर हो सकते हैं महापालिका के लोग हो सकते हैं लेकिन majority लोग हैं जो नहीं चाहते तो उनको अपनी ताकत दिखानी पड़ेगी अब हमारे देश में एक बहुत बड़े व्यक्ती हुए गोस्वामी तुलसी दास उन्होंने एक बहुत सुन्दर बात लिख लिए विने नमाना हु जल दिजड गए तीन दिन बीथ बोले राम सकोब तब भय बिन होए न परीथ बगवान राम समुद्र को विने कर रहे हैं कि भाई रास्ता दे दो लंका में जाना है समुद्र कहता है नहीं दूँगा तुम कौन होते हो तो तुलसी दास कह रहे हैं कि भय बिन होए ना प्रीत जब तक आप दर नहीं दिखाओगे समुद्र को ये आप से प्रेम नहीं करने वाला तो वही फॉर्मूला हमें अपनाने की जरूरत है क्योंकि ये हमारी माननिता का सवाल है ये हमारी अस्मिता का सवाल है ये सिर्फ कानून व्यवस्था का सवाल नहीं है और मुझे बहुत खुशी हुई अभी जिस गाओं में मैं जाके आया जिस बंजारे समाज को भारत सरकार, चोर और बेईमन साबित करने में लगी है उनकी माननिता है कि हम कतल खाना बनने नहीं देंगे हमारी अस्मिता का प्रशी उन्होंने कह दिया कुछ भी हो जाए, हम नहीं बनने देंगे इसको और पूरे गाओं ने कहा है, कोई एक व्यक्ति में नहीं कहा है तो अगर वो इतनी ताकत से खड़े हुए है तो हमें तो उनको सिर्फ सहकार भर देना है उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़े होना है और ये सिर्फ एक गाओं विने कर रहा है कि भाई रास्ता दे दो लंका में जाना है समुद्र कहता नहीं दूँगा, तुम कौन होते हो तो तो तुलसी दास कह रहे हैं कि भय बिन होए न प्रीत जब तक आप दर नहीं दिखाept को ये आपसे प्रीम नहीं करने वाला तो वही फॉर्मूला हमें अपनाने की जरूरत है क्योंकि ये हमारी माननिता का सवाल है ये हमारी अस्मिता का सवाल है ये सिर्फ कानून वियवस्था का सवाल नहीं और मुझे बहुत खुशी हुई अभी जिस गाओं में मैं जाके आया जिस बंजारे समाज को भारत सरकार चोर और बेइमन साबित करने में लगी है उनकी माननिता है कि हम कतल खाना बनने नहीं देंगे हमारी असमिता का प्रश्व उन्होंने कह दिया कुछ भी हो जाए हम नहीं बनने देंगे इसको और पूरे गाओं ने कहा है कोई एक जक्ती ने नहीं कहा है तो अगर वो इतनी ताकत से खड़े हुए हैं तो हमें तो उनको सिर्फ सहकार भर देना है उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर खड़े होना है और ये सिर्फ एक गाओं नहीं कह रहा है उसके आजू बाजू के ग्यारे गाओं कह रहा है कि हम ये कतल खड़े हैं उन्हों ने कह दिया कुछ भी हो जाए हम नहीं बनने देंगे इसको और पूरे गाओं ने कहा है कोई एक जक्ती ने नहीं कहा है तो अगर वो इतनी ताकत से खड़े हुए है तो हमें तो उनको सिर्फ सहकार भर देना है उनके साथ कंदे से कंदा मिलाकर खड़े होना है और ये सिर्फ एक गाओं नहीं कह रहा है उसके आजू बाजू के ग्यारे गाओं कह रहा है तो यह ग्यारे गाओव की ग्राम सभाएं थोड़े दिन में सौ हो सकती है पूरा कोре, सोला पूर जिले की ग्राम सभाएं यह प्रस्ताव पारित कर सकती ही कि नहीं होनी होने देंगे तो आपकी भूमिका क्या है? आपकी भूमिका ये है कि जिनों ने ये तै कर लिया है कि नहीं होने देंगे उनके साथ सहयोग करना है बस इतनी सी भूमिका है और जो जैसा सहयोग कर सके तन से कर सकें, तन से, मन से कर सकें मन से, धन से कर सकें, धन से जैसा भी सहयोग कर सकें करी अपनी सीमा आप जानते हैं कि मैं कितना सही होग कर सकता हूँ और उनकी सीमा आपकी सामने है आपको सही होग करना है बस और वो इतने कन्विंस हैं इस बात से वो कहते हैं कि कोई लड़ाई हमें लड़नी पड़े हम पीछे हटने वाले नहीं फिर मेने पूछा राजने तिक नियदाव आया तो? तो उन्हेंने का तो क्या? आता रहता है वो तो हम पीछे नहीं हटने वाले उसमेडी अगर उन्होंने इतना ठाम निरने ले रखा है तो हमको तो थोड़ा सा ही निरने करना है कि इनके इस काम में सहयोग देना है लड़ाई तो वो लड़ रहे हैं हमें तो सहयोग करना है और आपका सहयोग उनके बहुत बड़े ताकत का काम करेगा तन से कर सकें, तन से, मन से कर सकें, मन से, धन से कर सकें, धन से जैसा भी सहयोग कर सकें करी अपनी सीमा आप जानते हैं कि मैं कितना सहयोग कर सकता हूँ और उनकी सीमा आपकी सामने है आपको सहयोग करना है बस और वो इतने convince हैं इस बात से वो कहते हैं कि कोई लड़ाई हमें लड़नी पड़े हम पीछे हटने वाले नहीं फिर मैंने पूछा राजनेतिक दबाव आया तो तो उन्हेंने का तो क्या आता रहता है वो तो हम पीछे लिए हटने वाले उसमे भी अगर उन्होंने इतना ठाम निरने ले रखा है तो हमको तो थोड़ा सा ही निरने करना है कि इनके इस काम में सहयोग देना है लड़ाई तो वो लड़ रहे हैं हमें तो सहयोग करना है और आपका सहयोग उनके बहुत बड़े ताकत का काम करेगा इतनी ताकत उनको मिलेगी जिसकी कलपना आप नहीं कर सकते अब सहयोग कैसे करना है मान लीजे कल को वो कोई बहुत बड़ा कारिक्रम आयोजित करें धरने का, प्रदर्शन का, उपवास का, सत्यागरे का तो आप उसमें शामिल हो जाएए वो कोई मेमोरेंडम देने के लिए यहां आएं तो आप भी उनके साथ चले जाएए उनको यह नहीं लगना चाहिए कि यह लड़ाई अकेले वो लड़ रहे हैं उनको यह लगना चाहिए कि पूरा समाज उनके साथ इस लड़ाई में शामिल है और भारत के लोगों में बहुत शक्ती है मैं आपको सच बता रहा हूँ इस देश के लोगों की इतनी बड़ी शक्ती है कि बड़े बड़े एमपायर इस देश ने हिला दिये खिरिमती गांदी के बारे में इस देश में एक जमाने में कहा जाता था कि उनकी सरकार को कोई हिला नहीं सकता इनी हिंदुस्तानियों ने उनको आसमान से जमीन पे लाया है तो अभी तो ऐसी कोई सरकार नहीं है जो शरीमती गांदी के बराबर की हो ताकत में हाँ इतनी हैसियत तो फिलाल किसी की नहीं देखती है इस देश में तो ये कौन होते हैं इनकी ताकत इतनी नहीं है जब श्रीमती गांदी की सरकार को हिंदुस्तानी लोग आस्मान से जमीन पिला सकते हैं और श्रीमती गांदी की जमानक जब्त करा सकते हैं तो ये हिंदुस्तानी कुछ भी कर सकते हैं बहुत ताकत है बस इनको ध्यान दिलाने वाला कोई चाहिए जैसे राम चंदर जी ने हनुमान जी को याद दिलाए था तुमारी बहुत ताकत है तुम इस समुद्र को पार कर सकते हो करके तो देखो एक बात और मारा छलाँगो और हनुमान जी पहुँच गे श्री लंका फिर राम ने का तुमारी बड़ी ताकत है लगा सकते हो लगा के तो देखो लगा दिया तो भारत के लोग हनुमान जी जैसे है जब आप बताओगे कि बहुत ताकत है तो वो खड़े हो जाएंगे फिर उनके सामने कोई नहीं तिकने वाला है मेरा ये कहना है ये सरकारें जो है न वो हम से हैं हम सरकारों से नहीं है और हम सरकार चलाने के लिए वोट दे रहे हैं नोट दे रहे हैं तो हमें अधिकार है सरकार को आदेश देने का निवेदन करने का नहीं आदेश देने का अधिकार है निवेदन तो हम तब करते थे जब अंग्रेजों की सरकार चलती थी इस देश में कि हम आपके पास एक मेमोरेंडम लेके आये हैं इसको जरा ध्यान दीजिए अभी तो आप बोलिए हम आदेश पत्र लेके आये हैं इसको करिए क्योंकि आपको वोट दिया है और नोट भी दे रहे और सरकारें तो हमारी नौकर हैं हम तो मालिक हैं इस देश के क्योंकि वोटर इस देश का मालिक है टैक्सपेर इस देश का मालिक है आप सोलापूर महानगर पालिका को टैक्स पे करते हैं अच्छा काम करने के लिए खराब काम करने के लिए नहीं हम सरकारें बनाते हैं अच्छे काम करने के लिए खराब काम करने के लिए नहीं और सोलापुर में लोग जो टैक्स पे कर रहे हैं 80 प्रतिशत तो पक्का है कि वो जीव दया प्रेमी हैं क्योंकि भारतियता को मनने व taken तो वो कहें इस बात को नीव जीव दया में मानते हैं आपको हर साल टैक्स भरते हैं हमारे ٹیکس کے پیسے سے आप कतल खाना चलाएं ये तो अधिकार हमने आपको नहीं दिया है कुछ अच्छा काम करना हो तो करिए नहीं तो जाएंगे हम किसी दूसरे को लाएंगे आपके बनुवा मजदूर नहीं है अच्छा काम कुछ करना है सोलापूर की मिलیں बंदो रही हैं उनके लिए कुछ कर लीजिए हमने आपको कतल खाना चलाने के लिए टैक्स नहीं दिया है और ये बात सोलापूर में ही बोलने की जरूरत नहीं है इस बात को भारत सरकार के इस तर तक बोलना है कि हम आपको हर साल साथ लाख पचास हजार कोटी रुपई टैक्स में बढ़ते हैं इसके लिए नहीं कि आप मीट एक्सपोर्ट बढ़ाएं इस देश का हम नहीं चाहते हैं कि भारत से मास का निरियात हो हम चाहते हैं कि भारत से दया प्रेम करुणा का निरियात हो जो हजारों साल से हमने किया हमारे भारतिय संस्कुर्ति और सब्विता में जितने भी महान लोग आये हैं उन्होंने भारतिय सब्विता का निरियात किया है मास का निरियात नहीं किया है और सीधे सीधे प्रश्न करने है कि महात्मा गांदी के दांडी मार्च की सत्याग्रे अगर जैनती आप मनाते हो तो किस मूँ से ये कतल खाने खुलवाते हो या तो ये पाखंड बंद करो गांदी जी का मार्च का सत्याग्रे का जैनती मनाने का और सब को कहो कि हमने गांदी जी को दफन कर दिया है और या गांदी जी को मानते हो तो उनके जीवन की सबसे महत्तु की बात है कि कतल खाना कलम की एक नौक से बंदोना चाहिए उसका पालन करो या तो लोगों से कहो कि हमने गांदी जी को छोड़ दिया है तो हिंदुस्तान के सभी नोटों से गांदी जी की तस्वीर मिटाओ सभी दिगरी कॉलेजिस, मेडिकल कॉलेजिस, इंजिनिरिंग कॉलेजिस से गांदी जी की फोटो हटाओ सब हिंदुस्तान के ओफिसर्स के जो बड़े-बड़े कक्ष है वहां से गांदी जी को हटाओ हिम्मत है तो करो और कहो सब को के हमने तो गांदी जी को बुला दिया है हम नहीं मानते हैं उनको और अगर ये हिम्मत नहीं है तो कम से कम पाखंड तो मत करो ये तीखे प्रश्न समाज में आने चाहिए और ये इसलिए कि हमारी सब्विता की लड़ाई है अस्मिता की लड़ाई है ये व्यक्तिकत नहीं है राजनितिक नहीं है ये सब्विता का प्रश्न है ये माननिता का प्रश्न है किसी भी राजनीत से बड़ा है और भारती एता में अगर मैं राजनीत को परिभाशित करूँ तो राजनीत के बारे में आप मन में एक छोटा सा कहीं कॉर्णर में बिठा दीजिए कि राजनीत सिर्फ टॉइलेट रूम जैसी है इससे ज्यादा कुछ नहीं घर में टॉइलेट रूम होता है ना लेकिन पूरा घर टॉइलेट रूम नहीं हो सकता घर का एक छोटा सा कोना टॉइलेट रूम होता है जिसमें 10-15 मिनट हम बैठ सकते हैं इससे ज्यादा नहीं राजनीत भी वहीं तक है क्योंकि उसके आगे तो बहुत कुछ है किचिन है डाइनिंग रूम है ड्रॉइंग रूम है बैड रूम है वो महत्तु के हैं टॉइलेट रूम नहीं है पंद्रे मिनट के लिए है बस तो राजनीत भी उतनी ही है इसको इससे ज़्यादा सर पे मत चढ़ाईए नहीं तो तकलीफ करेगी आपको राजनीत को हमने जरूरस से ज़्यादा सर पे चढ़ा लिया है और इतना चढ़ा लिया है कि हर छोटे बड़े काम में किसी ने किसी पुढ़ारी को पकड़ के लाते है हाँ कर रहा है राम कथा का उदगाटन वो पुढ़ारी करता है जो चरित्र में बिल्कुल रावड से भी गया भीता है करशन कथा का उदगाटन वो पुढ़ारी करता है जो कंस से भी दस फिट नीचे है नहतिकता में और चरुए हमने सच में इनको सिर्प चड़ा रखा है हर छोटे बड़े काम में इनके आगे पीछे गूमते रहते आईए जी हमारे आउद गार कहा फस गए आप इनके चक्कर में इसलिए मैंने बहुत गंबीरता से सोच विचार कर कहा है पुढारी और पॉलिटिक्स माने टॉइलेट रूम घर की जरूरत है लेकिन पूरा घर वो नहीं है थोड़ा सा हिस्सा है उतना ही भर रखी है उसको उतना भर रखेंगे तो ये सीधे रहेंगे और एक गम चलते रहेंगे आपके कहने पर जो आपने सिर पे बिठा लिया अगर पूरा घर टॉइलेट बना लिया तो क्या होने वाला घर छोड़के जाना पुड़ेगा आपको इसलिए ज़्यादा इनको सिर पे मत चढ़ाईए और ज़्यादा इनको इस तरह से तबज्यो मत दीजे हर समय उनके आगे पीछे मालाएं लेके खड़े हो जाना हम जानते हैं कि चरित्र से बहुत घटिया है बेईमान है, चोर है, लुच्चा है, लफंगा है, लंपट है फिर काई के लिए मालाएं लेके खड़े हैं उसके सामने जब जानते हैं, नहीं जानते तो बाता लगे आपको मालुम है, सब कुछ खुला है आपके सामने उसका फिर इतना क्यों उसको तवज्जो देना थोड़ा स्वाभिमानी तो बनी है भारत के लोग तो स्वाभिमान के लिए गर्दन कटा देते हैं स्वाब इमान नहीं छोड़ते हैं हमने इतना छोड़ दिया है तो जब आप थोड़े स्वाब इमान से आत्म संबान से खड़े होने लगेंगे तो ये पॉलिटीशन आपकी इज़त करने लगेंगे जब इनके सामने आप गुरगलाते और रिंगलाते खड़े रहे हैं ये आपके सिर्प चड़के बैठेंगे इसलिए उनको उनकी जगे रहने दीजिए आप अपनी जगे तलाशिए और इस समाज में इस प्रशन को कतल खाने के प्रशन को भारत की सब्विता और अस्मिता का प्रशन बनाईए सिर्फ कतल खाना रोकने तक ये सिमित नहीं है ये लड़ाई बहुत बड़ी है गांदी जी जिसको लड़ना चाहते थे आजादी के बाद वो अधूरी है इसको पूरा करने का काम हमें करने गांदी जी इस प्रशन को पूरी सब्विता के साथ जोड़ कर देखते थे वो कहते थे कि ये प्रशन अंग्रेजियत का है इससे कम नहीं है कुछ के तो आज भी वही अंग्रेजियत का प्रशन हमारे सामने इसमें जो छोटे-छोटे प्रशन आएंगे उनका समाधान आप करिये जैसे theory of utility की बात मैंने कही बीमार हैं अपंग हैं लूले लंगले पशु हैं उनका क्या करना तो कहिए हम समा लेंगे आप क्यों चिंता कर रहा है उनकी हर एक पशु का मूत्र और उसका शेन यही एकठा करें तो साल का लाख रुपए का इंकम है मैंने आप से कहा और इसको हम सिद्ध कर चुके हैं ऐसे ही नहीं कह रहे है फिर कोई लोग यह कहेंगे कतल खाना तो बन गया है 40 तका पूजी लग गई है बहुत बड़ी शेट बनाया है वहां कम से कम एक हजार गाए हम पाल सकते हैं और पूरे सोलापुर नगर को गाए का दूद पिलाएंगे हमारे वरधा शेहर में ऐसा होता है गाए पालने वाले किसानों की एक सहकारी संस्था बनाई है वो रोज 56,000 लीटर दूद पिलाती है शेहर के लोगों को तो यह वरधा में हो सकता है तो सोलापुर में हो सकता है तो हम वहाँ गाए पालेंगे दूद पिलाएंगे और अच्छे नसल की गाए का पिलाएंगे जो हम भूल गए है जैसे राठी नसल की एक गाए होती है राजस्थान में अदूद दूद देती है एक गाए 35 लीटर दूद देती है कोई सोच नहीं सकता हमने तो इतनी कलपना की है कि जरसी गाए 35 लीटर दूद देती है भारत की स्वदेशी राठी नसल की गाय 35 लीटर दूद देते और दूद अजबुत है उसका जो पीते हैं वो जानते हैं उसके वारे तो ऐसी अच्छी अच्छी गाय लाके रखेंगे हजार दो हजार उनका जितना दूद होगा वो सोलापुर में बांटेंगे बच गया तो दही बनाएंगे दही से ताक बनाएंगे ताक दूसरों को देंगे और मक्षन हम निकालके उसका घी बनाएंगे घी यहां के मंदिरों में काम आएगा मंदिर तो बहुत है ना तुल्जा भवानी का मंदिर है अकल कोट का मंदिर है मंदिरों का शहर है यह तो आजू बाजू में इतने तीरतिस्थान है सब जगें गी काम आएगा और एक बहुत बड़ा काम और आएगा वो ये, मैं गाओं गाओं में घूमता हूँ शितकरी बांदों से कहता हूँ कि आप गाए रखते हो, हाँ रखते हैं तो उसको गरबादान कैसे कराते हो तो कहते हैं इंजेक्शन लगाते हैं सत्या नाश इंजेक्शन लगाके उसको गरबादान कराते है तो क्यों कराते हो तो वो मुझे एक मायूसी में बात कहते है राजी भाई, हमारे गाओं में बैल नहीं है सान नहीं है क्या करें तो चलो हम एक केंदर बनाएं यहां पर जो अच्छे किसम के सान पालने का हो और सब गाओं में उपलब्द कराएं उसकी सेवा राठी नसल की गाय है तो राठी नसल का सान भी है धरपारकर नसल का है साहीवाल नसल का है बारत में 40 नसल के बहुत उत्तम किसम के सान है उनको यहां लाके रखेंगे जिसकी जरूरत हो वो गाओं में लेके जाए और उसकी गाए को या तो यहां छोड़ कर जाए सेवा उसको प्राकर्तिक रूप से मिलेगी तो परिनाम क्या निकलेगा वो गाए की नसल सुधरती चली जाएगी आप जानते हैं यह इंजेक्शन लगा लगा के गाए को जो गर्वबती किया जाता है उससे नसल खराब होती है और तीन नसल के बाद तो गाए दूद देना भी नहींगी संबह होता है तो इस नसल को वापस सुधर है इंजेक्शन लगा दिया सोचो क्या होगा हाला कि वो डॉक्टर मानते हैं कि हमने फिजियोलोजी पढ़ा है एनोटोमी पढ़ा है लेकिन इतने मूर्ख लोग है इनको अकल भी नहीं है समझ भी नहीं है कि उसी फिजियोलोजी और एनोटोमी के अधार बहुत बड़ा पाप हो रहा है इस दिश तो यह कम से कम पाप बंद हो इसके लिए एक हम केंदर खोल दें यहां पे और सो दो सो पाँच सो अच्छे सान रखें जो गाउं गाउं उपलब्द हो और तीसरा बड़ा काम यहां बहुत सारी संस्थाए हैं जो जीवदाया का काम करती हैं वो सब संस्थाए मिल कर वहां एक अच्छा हॉस्पिटल चलाएं गाए के लिए, बैल के लिए, बचुडे के लिए, भेंस के लिए, कुत्तों के लिए क्योंकि हॉस्पिटल की ज़रूरत है जैसे हमें जरूरत है उनको भी जरूरत है उनके एक्सिडेंट होते रहते हैं बिचारे लंगे पाउं भूमते रहते हैं कोई तो चाहिए जो उनकी सेवा करे सारवार करे तो एक अच्छा हॉस्पिटल हो सकता है पशू चिकित साले हो सकता है और डॉक्टर भी अच्छे हैं जो वहाँ पर सेवा दे सकते है और सबसे बड़ा काम यह हो सकता है कि भारत के कष्टकार को शेतकरी को ट्रेनिंग देने का गाए को कैसे रखना अभी तो हम भूल गए जो शेतकरी उसको इंजेक्शन लगवा सकते हैं इसका माने तो वो भूल गए सब कुछ फिर गाली देते हैं गाए दूद नहीं देती देगी कैसे तुम गाए के मन मरजी से करो तो वो दूद दे तुमें तुम उसके मन के खिलाफ जाओगे कैसे देने वाली है तो इतना समझ अगर हमारी कम हो गई है तो इसका माने इस पे तो ट्रेनिंग कैम्प करने पढ़ेंगे किसानों के सेमिनार्स करने पढ़ेंगे सिंपोजियम्स करने पढ़ेंगे वर्क्शॉप करनी पढ़ेंगी जिसमें उनको समझाया जाए कि भाई गाए का दूद क्या-क्या तरीके से बढ़ सकता है मैंने एक छोटा एक्सपरिमेंट किया था एक गाए मैंने लिया था आज से छे-साथ साल पहले जिसको कुछ भी दूद नहीं था और उसको एक ही काम किया प्राकर्तिक तरीके से उसको गर्बाधान शुरू किया वो गाए ने तीन पीड़ियां दिया और चौती पीड़ी अभी हमारे घर में है वो तेरे लीटर दूद देती है और चार पीड़ी पहले वो कोई कुछ दूद नहीं देती सिर्फ एक ही काम किया और ऐसे कई छोटे-छोटे काम है जैसे गाए को रोज सुबह जवारी का भाकरी और गेवू वेस खिला दो बुड खिला दो देखो दूद कितना बढ़ता है बिना यूरिया बिना डिया पी का घास चारा खिलाओ दूद बहुत तेजी से बढ़ता है पानी उसको दिन में दो बार की जगे चार बार पिलाओ दूद बहुत तेजी से बढ़ता ये छोटी-छोटी बाते हैं ये बस बताने की हैं किसान इसको कर सकेंगे लेकिन बताने के लिए कोई केंगर तो चाहिए तो यहां चलाएंगे ना जहां कतल खाना खुलने वाला यहां केंदर चलाएंगे ये बेकार नहीं होने वाला फिर कहेंगे जी मशीन खरीद लिया है तो क्या बेच दो भंगार के बाओ खरीदने वाले हैं और किस से खरीदा है तुमने कहेंगे जी मशीन हम खरीद लाए है तो हमारे tax के पैसे की है ना या तुमारे गांट से लाए हो पूछो ना इनको machine तो हमने tax दिया उस पैसे से लाए हो हम कहते हैं बेच दो भंगार के बाओ तुम कोने तो परिशान होने वाले हमारे tax का पैसा है और कोई खरीदता नहीं तो हम खरीद लेंगे वापस क्योंकि मैं आपको एक जानकारी दूँ engineering में कोई भी machine कभी भी बेकार नहीं होती उसको अस्वरूप बदल के आप उसको कोई भी दूसरे काम में ले सकते है अभी जो machine आई है वो काटने के लिए है इसके blade निकाल दो तो वही machine दूसरे काम करेगी कुछ बेकार नहीं होने वाला उस blade को आप बेचना हो तो बेच दो नहीं तो उससे भी दूसरे काम कर सकते हो जो पशू प्राकरतिक मौत मर रहे हैं उनकी चमड़ी उतारने में यही blade काम आएंगे तो machine बेकार नहीं है, building बेकार नहीं है दोनों काम में आएगा और नगर पालिका कहे कि जी इसका पईसा कौन देगा तो उनसे कहो कि किस के पईसे से बनी है पूछो ना, नगर पालिका कहां से पैसा लाई है कहेंगे केंदर सरकार की subsidy है केंदर सरकार ने subsidy कहां से दिया है हमने income tax भरा उसमें से दिया है हमने sales tax भरा उसमें से दिया हमने service tax दिया उसमें से दिया केंदर सरकार कहां से लई उनके पास क्या पैसा फ्योड़ पर उगता है भारत वासी हैं जो हर साल tax भरते हैं उसमेंसे वो सबसिडी देते हैं तो हमारा पैसा है हम तै कर रहे हैं कि इसको क्या करना है और अगर वो कहते हैं कि यह बिल्डिंग में हमने कहीं से करज लेके बनाया है तो ठीक है बिल्डिंग हम खरीद लेंगे और मैं मानता हूँ कि सोलापूर में मेरे जैसे लोग अगर जोली फैला के भीक मांगने निकल जाएं तो इतना तो इकठा होई जाएगा जितना बिल्डिंग का चुका सके सोलापूर अभी इतना गरीब नहीं हो गया है इतने जीव दया प्रेमी तो यहां निकल लियाएंगे जो ददस रुपए भी दान करेंगे सो सो रुपए भी दान करेंगे तो बिल्डिंग का पूरा पैसा निकलाएगा इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है हम इन सब प्रश्णों का समाधान कर सकते हैं हमारी माननिता है हमारी सब्विता है हम कहीं तक भी जा सकते हैं उसके लिए और ये confidence आप में आ जाए कि ये हमारी माननिता का प्रश्ण है ये technology का सवाल नहीं है law and order का problem नहीं है तो आप ही इसके लिए बहुत कुछ कर देंगे आदमी जो है ना माननिता के लिए ही जीता है और वो जिन्दा तभी तक रहता है जब तक उसकी माननिता जीवित है उसी दिन मर जाता है जिस दिन माननिता चली जाती है तो आप अपनी माननिता को जीवित रखें भारतियता को जीवित रखें जो सब्विता हमने पाई है सच में अनमूल है दुनिया के बहुत सारे देशों की सब्विताओं का अध्यन करने के बाद अब मुझे लगता है कि भारत सच में महान है पहले मुझे लगता था ये लोग कहते हैं भारत महान है भारत महान है क्या महानता है इसमें महानता ये है कि हम पुनर जनम में मानते हैं तो वहाँ से सब कुछ हमारा व्यवस्थित निकलता है और दूसरे मानते ही नहीं है तो वहाँ से सब टेंशन ही टेंशन निकलता है पुनर जनम मैंसे टेंशन नहीं निकलेगा कभी टेंशन निकलता है जब एक ही जनम है तो स्ट्रेस निकलता है एक ही जनम मैंसे उनर जनम मैंसे तो शान्ती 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 ही निकलते है ये है हमारी माहनता ये हमारी माहनता है कि जब विपत्ती आती है तकलीफ आती है तो सबसे ज़्यादा लोग एक दूसरे की मदद करते हैं एक दूसरे का बलातकार नहीं करते एक दूसरे की चोरी नहीं करते मैं कहता हूँ एक आखरी बात और फिर खतम करता हूँ मेरा एक दोस्त है अमेरिका में रहता है थोड़े दिन पहले उसने मुझे इमेल किया कैलिफोर्निया के पास एक गाउं में रहता है कैलिफोरिन्या इस्टेट में रहता है एक गाउं में तो उसने मुझे E-Mail किया और बोलता है राजीब भाई मेरा घर जल गया तो मैंने का सो वाड जल गया तो जल गया क्या फरक पोलता है उसने का नहीं नहीं मैं कुछ बताना चाहता हूँ मैंने का बताओ उसने का जब मेरा घर जला तो सबसे पहले फाइर बिर्गेड आ गया और फाइर बिर्गेड ने आग बुझाई फिर तुरंत ही इंशुरेंस कंपनी वाले आ गए चेक लिख के देखे चले गए फिर पुलिस आ गई मेरे घर में F.I.R. नोट करके चले गए तो मैंने का फिर क्या है उसने का मेरा पडोसी नहीं आया मैंने का भाई तु अमरीका में रहता है भारत नहीं है अमरीका में घर जलता है तो सब कुछ आता है पडोसी नहीं आता और भारत में अगर घर जल गया तो कोई नहीं आएगा सबसे पहले पड़ोसी आएगा फाइर बिर्गेट वाले कहेंगे अभी पानी नहीं है टेंक में दो तीन घंटे बाद पानी बरके आएंगे पुलिस कहेगी हमको फुरसत नहीं है यहां आओ और फाई आर कराओ सरकार कहेगी दो तीन साल बाद इंशुरेंस का पेमेंट होगा कोई नहीं आएगा पड़ोसी पहले आजाएगा यह तो सब्विता है इसी सब्विता को बचाने की लड़ाई है यह जो दूसरे देशों के पास नहीं है जौर्ज बुश और अमरीका इससे वंचित है और हमारे पास यह है जो है अच्छा है तो बचा के रखना है और कहीं खराब हुआ है तो अच्छा बनाना है हमारी सब्धिता में कहीं कुछ खराबियां आ गई है तो उसको अच्छा बनाना और जो अच्छा है उसको संजो कर रखना है ये धे है हमारा इसके लिए हम ये काम कर रहे हैं तो आप भी हम भी सम मिलके करें शायद हो जाए और ये होने में असंबब कुछ नहीं है यहां आपने मंच पे देखा था हमारे दो कारिकरता राचकुमार बरडिया और संदीब वैद ये अमरावती से आये हैं थोड़े दिन पहले इन्हों ने वहां एक कतल खाना बन कर आया और ऐसा ही अमरावती महा नगर पालिका ने परस्ताओ किया बिल्डिंग बनना चालू हो गया मशीनरी खरीद ली गई सारे कुतर्क जो यहां है वो वहां भी थे लेकिन वहां जब समाज इकठा हो गया और उन्होंने कहना शुरू कर दिया तो नगर महा पालिका ने सरंडर कर दिया प्रस्ताओ भी वापस हुआ मशीन भी चली गई बिल्डिंग भी वैसे तो अमरावती में हो सकता तो यहां भी हो सकता है दुनिया में कहीं भी कोई काम असंभव नहीं होता करने वालों का संकल्प कितना बड़ा है महत तो इस बात का है आप थोड़ा संकल्प ले लें गाउं के लोगों ने संकल्प ले लिया है 11 गाउं वालों ने संकल्प ले लिया है और थोड़े दिन में 10-20 गाउं इसमें जुड़ जाने वाले हैं बस संकल्प बढ़ता चला जाएगा काम हो जाएगा theory of utility कि बेकार है तो कार्ट दो क्या फरक पड़ता है तो उनको ये बताने की जरूरत है हो सकता है वो समझ जाए क्योंकि ये मन्या ही मानना चाहिए कि यहां जितने भी हैं वो सब बहुती समझदार होंगे उनकी समझ दूसरे तरह की हो सकती है तो अगर हम उनको ठीक कर पाए समझ के इस तरपर तो वो हमारे साथ आ जाएंगे क्योंकि हमारा उनसे कोई जगड़ा थोड़ी है हम तो सब बता और माननिता की बात लेके जा रहा है व्यक्तिकत किसी से कोई जगड़ा नहीं है कोई कॉंग्रेस का है कोई बीजेपी का कोई राश्टवादी का है कोई शिवसेना का ठीक है जो जहां है रहे हमारा तो प्रशन उससे बड़ा है बीजेपी से बड़ा है कॉंग्रेस से बड़ा है राश्टवादी से बड़ा शिवसेना से बड़ा क्योंकि सब्वितामान निता का प्रश्ण है तो बड़े प्रश्ण हैं तो उसी बड़े फलक पे हमें हल करने तो ऐसी एक मिंती मैं आपसे करने आया कि आप इस काम को बहुत महत्वपूर मानकर जीवन में बहुत उंचे इस्थान पर इसको दरजा दे कर थोड़ा प्रयास करें तो जरूर हो जाएगा आप जितने लोग यहां हैं रोज अगर एक घंटा भी इस काम में लगाएंगे तो मैं गारंटी देता हूँ यह काम हो जाए कुछ असमबद नहीं है बस एक बार आपको खड़े होने की बात है अब खड़े कैसे हों कभी नगर महा पालिका में बड़ी बैठक होगी तो आप सब लोग कम से कम उस दिन नगर पालिका के सामने उपवास करें सैकड़ों की संख्या में करें माताएं भी हों बहने भी हों पुरुष भी हों बच्चे भी हों उसका नैतिक असर बहुत होता है बहुत होता है कांदी जी हमेशा इसका इसका इस्तेमाल करते रहे उसमें हम तो शुद्ध होते ही हैं सामने वाले पर असर बहुत होता है तो अगर नगर महापालिका में ऐसा कुछ होता है आपने किया कौन जाने उसी दिन नगर महापालिका में प्रस्ताव वापस हो जाए तो सॉल्व हो जाएगा प्रश्व ऐसे ही इन नगर सेवकों के घर घर जाकर उनको कन्विंस करना इस बात से वो भी बहुत आवश्चक है उसके लिए ये अपने कारिकरताओं ने एक छोटी सीडी बनाई है वो आप सब को दिखा दीजे कि कतल खाने में होता क्या है अंदर एक बार कोई देख लेगा अंतर आत्मा हिल जाती है और नगर सेवकों के पत्नियों को और उनके बच्चों को पहले दिखा दीजे हाँ ये मैं अनुभव से कह रहा हूँ आप से किसी को अगर ठीक करना है न तो उसकी पत्नियों और बच्चों की रास्ते से करिए बहुत आसानी से होता है सीदे कहेंगे तो बहुत अहिंकार में बात करें मनुश्य का जो सभाव है न वो सांप जैसा होता है साप आपने देगा न सडक पे चलेगा ऐसे ऐसे बहुत टेड़ा मेरा चलता है सीदे कभी नहीं चलता है जब घर में घुसता है बिलकुल सीदे जाता है घर में टेड़ा मेरा नहीं चल सकता है क्योंकि उसकी बीबी को उसकी बहुत सारी पोल मालूम है बच्चों को सम्मालों है इसलिए बीवी बच्चों के सामने ठेड़ा नहीं रह सकता एक गम सीधा है तो जहां वो सीधा है वहीं चोट करिये न तो उनके बच्चों को उनकी पत्तियों को आप दिखा दीजिए देखो कतल खाना कैसा होता है वो अपने पती को या अपने पिताजी को कन्विंस कर लेंगे आप लड़ाई जीत लेंगे कुछ मुश्किल नहीं है इसमें और बहुत अच्छा होगा जब आप ऐसा कोई धरना प्रदर्शन करें तो उनकी पत्तियों और बच्चे भी उसमें शामिल हो कर बंद करों यह यह बिलकुल संबव है इसमें असंबव जैसा कुछ नहीं है क्योंकि आखिरकार वो सब भारतिये हैं सब बिताव में उनके वही मन में है कि पुनर जनम होगा पूच्चलो नहीं तो जाके मानेंगे तो वो भी कि पुनर जनम होगा तो तुमको अगली बार गाय का जनम मिला और ऐसे ही कतल खाने में काटा तो तो आएंगे आपके साथ ये जरूर होगा कि उनके ऊपर अपनी अपनी पार्टियों का थोड़ा प्रेशर आएगा क्योंकि पार्टियां बहुत एहिकार में डूबी हुई है पार्टियों को ऐसा लगता है कि सारा देश वो ही चला रहे है वास्तविक्ता ये है कि देश अपनी गती से चल रहा है पार्टियों का उसमें कोई उगदान नहीं आप देखो ना इस देश में जनम होते हैं शादी होते हैं व्या होते हैं मरण होते हैं पार्टियों की क्या भूमिका है उसमें है कुछ तो देश तो अपनी गती से चल रहा है पार्टियों को ये एहिंकार हो गया कि हम देश चला रहे है हलांकि वो देश को डुबो रहे हैं चला क्या रहे हैं 58-69 साल से हमने सब को देख लिया है एक ने खड़े में डाला दूसरा उसने उससे ज़्यादा खड़े में डाल दिया तो इनको ये एहिंकार है उस एहिंकार के तहद वो दवाओ डालेंगे वो दवाओ से आपको थोड़ा दोचार होना पड़ेगा उसमें ज्यादा कुछ तकलीफ नहीं आने वाली आप अपने स्केंट पर खड़े रहिए बस